देखो 4.2 का टॉपिक है ना, ये बहुत ही मशहूर सीक्वेंस है। सीक्वेंस है, मैंने बताई है आप लोगों को, जो पूरे चैप्टर में आप लोगों ने पढ़ना है। इसको अरिथमेटिक सीक्वेंस भी बोलते हैं, लेकिन ज्यादा अच्छा वर्ड होता है इसके लिए अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। शॉर्ट फॉर्म तभी बनी हुई है AP, AP for arithmetic progression. Progression से घबराना नहीं है, प्रोग्रेशन सीक्वेंस ही होती है भाई, हल्का फुल्का फर्क होता है, कल बताया था। अच्छा, अब अरिथमेटिक प्रोग्रेशन क्या होती है भाई? एक किस्म की सीक्वेंस है ये। अरिथमेटिक सीक्वेंस आप बोलते हो ना, ये खास पैटर्न है, जो पैटर्न आपको किसी भी सीक्वेंस में नजर आ जाए आप उसको अरिथमेटिक बोलोगे। अब ये पैटर्न क्या है? इस पैटर्न को दो तरीके से आप समझा सकते हो, दोनों तरीके से बुक ने समझाया हुआ है, तो एमसीक्यूज में दोनों तरीके से बात पूछी जा सकती है आपसे। पहला तरीका यह है कि अरिथमेटिक सीक्वेंस एक ऐसी सीक्वेंस है जिसमें हर आने वाली टर्म कैसे आती है कि प्रीवियस टर्म में आप कोई फिक्स नंबर ऐड करते हो। फॉर एग्जाम्पल स्टार्ट आप कहां से करना चाह रहे हो? फॉर एग्जाम्पल हम -10 से स्टार्ट करते हैं, आपकी मर्जी किसी भी नंबर से आप स्टार्ट कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। और हर आने वाली टर्म कैसे आएगी, आपने कोई एक फिक्स नंबर ऐड करना। फॉर एग्जाम्पल हम 5 ले लेते हैं, फिक्स नंबर 5 है, तो हम क्या करेंगे, -10 के अंदर 5 ऐड करेंगे, -5 आएगा। मतलब -10 के अंदर 5 ऐड करो तो -5 आता है ना। फिर इसके अंदर 5 ऐड करो 0 आएगा, फिर इसके अंदर 5 ऐड करो 5 आएगा, फिर इसके अंदर 5 ऐड करो 10, फिर 15। ये जो पूरी सीक्वेंस है, इस सीक्वेंस को आप बोलोगे अरिथमेटिक सीक्वेंस या अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, क्योंकि इसमें हर आने वाली टर्म कैसे आ रही है, प्रीवियस टर्म में आप एक फिक्स नंबर ऐड कर रहे हो। अच्छा, नंबर चेंज नहीं हो रहा, ये नहीं कि आपने -5 में 5 ऐड किया तो 0 आया, 0 में आप 6 ऐड कर रहे हो, नहीं, फिक्स नंबर आपने ऐड करना है। वो फिक्स नंबर यहाँ पे मैंने क्या लिया है, 5 लिया है। तो एक तरीका डिफाइन करने का यह है जो बुक ने लिखा हुआ है, a sequence in which each term is formed by adding a fixed number to the one preceding it, preceding मतलब पहले आने वाली, is called an arithmetic sequence या arithmetic progression। इसी बात को दूसरे तरीके से कैसे समझोगे? एडिशन का अपोजिट क्या होता है? सब्ट्रैक्शन। तो जरा उस एंगल से हम समझते हैं कि अरिथमेटिक सीक्वेंस एक ऐसी सीक्वेंस होती है कि जिसमें कोई भी अगर आप दो टर्म पकड़ो ना, उनके दरमियान जो डिफरेंस है वो फिक्स रहता है, बात है फिक्स ही रहेगा, क्योंकि हर आने वाली टर्म में आपने 5 ऐड किया है, तो अगर कोई भी आप दो टर्म पकड़ोगे उनका डिफरेंस 5 होगा। जैसे इसका डिफरेंस 5 है, इनका पकड़ो डिफरेंस 5 है, इनका पकड़ो डिफरेंस 5 है, तो कोई भी दो कंसेक्यूटिव मतलब साथ साथ वाली टर्म अगर आप पिक करो तो उनका डिफरेंस हमेशा कांस्टेंट रहेगा। और जो यहाँ पे आप डिफरेंस निकालोगे ना, क्योंकि सब्ट्रैक्शन में ऑर्डर मैटर करता है, किसको किससे आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, तो यहाँ पे जो आप डिफरेंस निकालोगे वो डिफरेंस का ऑर्डर क्या होगा, बाद वाली टर्म पहले वाली टर्म। फॉर एग्जाम्पल आप इन दो टर्म को पिक करो, बाद वाली टर्म कौन सी है, 10 माइनस पहले वाली टर्म 5, तो देखो डिफरेंस क्या आ रहा है, 5 आ रहा है। इसी तरह कोई और दो पकड़ लो आप, फॉर एग्जाम्पल मैं 10 और 15 को पिक कर लेता हूँ, कंसेक्यूटिव होनी चाहिए साथ साथ वाली। डिफरेंस कैसे निकालोगे, बाद वाली टर्म पहले वाली टर्म, देखो डिफरेंस 5 आ रहा है। इसी तरह फॉर एग्जाम्पल हम ये दो पकड़ लेते हैं, बाद वाली टर्म क्या है, -5 माइनस पहली वाली टर्म, पहली वाली टर्म है -10, तो minus minus positive, -5 plus 10 5। अब ऑब्जर्व करोगे किसी भी दो कंसेक्यूटिव टर्म को पकड़ो, उनके दरमियान जो डिफरेंस है वो हमेशा फिक्स रह रहा है। तो ये चीज, ये वही बात है दूसरे अंदाज से बोली गई है। तो ये डेफिनेशन भी होती है अरिथमेटिक सीक्वेंस की, जिसको बुक ने किस तरीके से डिस्क्राइब किया हुआ है। इन एपी मतलब arithmetic progression, the difference between the two consecutive term is same. दो कंसेक्यूटिव टर्म के दरमियान जो डिफरेंस है वो सेम होगा। और उन्होंने बेचारों ने बड़ी कोशिश की है समझाने की difference. Here difference means second term minus first term और third term minus second term and so on, जिसको मैंने सिंपल लैंग्वेज में समझा दिया कि बाद वाली टर्म माइनस पहले वाली टर्म। अब सेकंड टर्म माइनस फर्स्ट बोलने की मुझे जरूरत नहीं है, मैंने बोल दिया कि जो दो पकड़ी है आपने उसमें जो बाद में आ रही है माइनस जो पहले आ रही है, ये ऑर्डर होगा डिफरेंस, ठीक है। तो जो डेफिनेशन थी अरिथमेटिक की, अरिथमेटिक आपने बनानी कैसे है, तो बनाने का तरीका मैंने आपको बताया था कि हर फिक्स नंबर को आप ऐड करोगे वो आ जाएगी। तो जब आपके पास अरिथमेटिक सीक्वेंस आ जाए तो उसको समझने का एक और तरीका आपने पढ़ लिया कि दो जो कंसेक्यूटिव टर्म है उनके दरमियान डिफरेंस जो है वो हमेशा फिक्स है, इसको आप कहते हो अरिथमेटिक सीक्वेंस। तो I hope इसमें तो किसी को मसला नहीं हुआ होगा। अब हम क्या करेंगे, अरिथमेटिक सीक्वेंस की सबसे पहले स्टैंडर्ड फॉर्म निकालेंगे। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होती है, जैसे आपने अभी देखा होगा ना, कोई भी चीज होती है उसकी एक स्टैंडर्ड, जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन की एक आपने फॉर्म रखी हुई है ax square plus bx plus c। Standard form, general form कहते हैं ना कि इस फॉर्म में क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है। इसी तरह स्ट्रेट लाइन की जनरल फॉर्म होती है ax plus by plus c। इसी तरीके से अरिथमेटिक की जनरल फॉर्म क्या है, जिसको स्टैंडर्ड फॉर्म आप कहते हैं ना, स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ एपी क्या है उसको जरा देख लेते हैं। तो आप एज्यूम कर लो कि जो पहली टर्म है, फर्स्ट टर्म जो है वो ए के बराबर है। जीपी हो, जीपी हो, कोई भी होती है ना, हम उसमें फर्स्ट टर्म को ए से रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। इस चीज को जहन में रखो कि जो भी आपकी फर्स्ट टर्म होती है उसको आप ए से रिप्रेजेंट करते हो, ठीक है। अच्छा, इसके बाद वाली टर्म कैसे आएगी, कोई एक फिक्स नंबर आप ऐड करोगे, उस फिक्स नंबर को हम यहाँ पे डी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो मैं इस ए के अंदर उस फिक्स नंबर को ऐड करूंगा। बाद वाली टर्म कैसे आई कि जो पहले वाली टर्म थी उसके अंदर मैंने एक फिक्स नंबर ऐड किया जिसको मैं डी से रिप्रेजेंट करता हूँ। डी से इसलिए रिप्रेजेंट करते हैं क्योंकि ये जो 5 है ये यहाँ पे डिफरेंस होता है ना, डिफरेंस का डी यहाँ पे यूज हो रहा है। मतलब दो टर्म्स के दरमियान जो डिफरेंस है ये वही नंबर है ना, इन दो के दरमियान जब आप डिफरेंस निकालोगे तो डी आएगा ना, तो डिफरेंस को यहाँ से आप डी से रिप्रेजेंट करते हो, ठीक। इसके बाद आने वाली टर्म कैसे आएगी, इसके अंदर आप डी ऐड करो, इसके अंदर जब आप डी ऐड करोगे तो ये हो जाएगा a plus 2d। इसी तरह इसके अंदर डी ऐड करो, ये हो जाएगा a plus 3d। और ये है स्टैंडर्ड फॉर्म एपी की, a, a plus d, a plus 2d, a plus 3d। आप ऑब्जर्व कर रहे हो हर आने वाली टर्म कैसे आ रही है कि मैं प्रीवियस में एक फिक्स नंबर ऐड कर रहा हूँ जिसको मैं यहाँ पे डी से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ।
ठीक है, अब अगेन वही मसला कि अरिथमेटिक के जनरल टर्म आपको पता होनी चाहिए। जनरल टर्म मालूम करना बड़ा इंपॉर्टेंट है, आसानी होती है आपको जनरल टर्म से। तो अब जनरल टर्म निकालने की कोशिश करते हैं। मैंने बताया था पैटर्न आपको पता होना चाहिए, पैटर्न क्या है इसके अंदर, जरा उस पैटर्न को फॉलो करते हैं। अगर आप देखो जितनी भी शुरू की चार टर्म मैंने यहाँ पे लिखी है, सब में कॉमन बात क्या है, ए आ रहा है, सब में ए आ रहा है, तो उसका मतलब जो जनरल टर्म होगी उसके अंदर भी ए आएगा भाई, जनरल टर्म अलग थोड़ी ना है कोई। सबके दरमियान में पॉजिटिव आ रहा है, मैं पॉजिटिव डाल देता हूँ। उसके बाद एक और चीज क्या देखी है आपने कि पहली टर्म को छोड़ के बाकी सब में डी आ रहा है। हम एहतियातन डी लिख लेते हैं क्योंकि सब में डी आ रहा है। पहली में क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि आपको नजर नहीं आ रहा, आपको नजर नहीं आ रहा क्यों? मैं इसको लिख सकता हूँ ए प्लस 0 डी। अब देखो नजर आ गया आपको डी यहाँ पे, मतलब हर टर्म में आपको डी नजर आ रहा है, तो मैंने जनरल टर्म में भी डी लिख दिया। अब सवाल है कि यार डी के साथ नंबर क्या है वो आपको मालूम करना है। ये चीज तो पता है हमें कि ए सब में है, डी सब में, लेकिन डी के साथ जो नंबर है वो क्या होगा जनरल टर्म के अंदर, वो है इंपॉर्टेंट डिसाइड करना। अब जरा ऑब्जर्व करो इस बात को। पहली टर्म में एन की वैल्यू क्या होती है, 1 होती है ना, फर्स्ट टर्म एन की वैल्यू 1 होती है, सेकंड टर्म में एन की वैल्यू 2 होती है, थर्ड टर्म में एन की वैल्यू 3 होती है, फोर्थ टर्म में एन की वैल्यू 4 होती है। अगर आप ऑब्जर्व करो पहली टर्म में यहाँ पे 0 आ रहा है, जब एन 1 है तो डी के साथ 0 आ रहा है। दूसरी टर्म में एन 2 होता है तो डी के साथ देखो 1 आ रहा है, टर्म में डी के साथ 2 आ रहा है, तीसरी टर्म में डी के साथ 3 आ रहा है। आप ऑब्जर्व करोगे जो नंबर ऑफ टर्म है ना उससे एक कम जो है वो डी के साथ आ रहा है। अगर मैं आपसे बोलूं कि यार इसी सीक्वेंस की जो 50वीं टर्म होगी उसमें डी के साथ क्या आ रहा होगा, सुनी थी ना तुम लोगों ने, मतलब बहुत इजी सवाल है ये, दोबारा बताता हूँ भाई। देखो जो दूसरी टर्म है डी के साथ क्या आ रहा है, 1 आ रहा है। जो तीसरी टर्म है उसमें डी के साथ क्या आ रहा है, 2 आ रहा है। जो चौथी टर्म है उसमें डी के साथ 3 आ रहा है। कहने का मतलब जो नंबर ऑफ टर्म है ना उससे एक कम जो है वो डी के साथ आ रहा है। तो मेरा सवाल है कि जो 50वीं टर्म होगी उसमें डी के साथ क्या आएगा?
49।
चलो शुक्र है 49 आएगा, ठीक है। इसी तरह जो 100 टर्म होगी उसमें डी के साथ 99 आएगा। तो कहने का मतलब जो nth term होगी, nth का मतलब हम जनरलाइज बात करते हैं ना, nth term, तो जो भी नंबर ऑफ टर्म है ना उससे एक कम डी के साथ आता है। तो हम क्या लिखेंगे, जो nth term है उसमें डी के साथ क्या आएगा, n-1, n से एक कम आएगा। तो जो हमारी nth term ये कहलाती है nth term. तो जो हमारी nth term होगी, nth term को आप इस तरह समझो कि n की वैल्यू कुछ भी हो सकती है ना, n की जगह मैं यहाँ पे 20 पुट कर दूं, तो जो 20th term है, 20th term में यहाँ पे क्या आ रहा होगा, 19 आ रहा होगा। तो जो भी नंबर ऑफ टर्म है उससे एक कम डी के साथ आ रहा होता है। ये फॉर्मूला जो है ये कहलाता है nth term, या इसको जनरल टर्म भी आप कह सकते हो। तो ये जो पूरी मैंने एपी लिखी है ना, इसको आप कहते हो स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ एपी।
जिसमें ए जो है वो यहाँ पे फर्स्ट टर्म को रिप्रेजेंट करता है, डी जो है वो यहाँ पे कॉमन डिफरेंस को रिप्रेजेंट करता है। ए जो है वो कहलाता है फर्स्ट टर्म, डी जो है उसको आप कहते हो कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस का मतलब है कि ये वो डिफरेंस है जो कॉमन है, मतलब हर दो टर्म को अगर आप पिक करोगे कंसेक्यूटिव तो उनमें डिफरेंस अगर आप निकालोगे तो सेम आएगा, तो that's why इसको कॉमन डिफरेंस बोलते हैं। ये जो फिक्स नंबर है तो मैं ब्रैकेट में लिखता हूँ फिक्स नंबर, जो आप ऐड कर रहे थे ना वो फिक्स नंबर, उसको हमने नाम दिया हुआ है कॉमन डिफरेंस, ठीक है। और इसमें क्या चीज आ रही है, और इसमें एन जो आ रहा है किस टर्म की बात की जा रही है। और एक ये जो जनरल टर्म होती है ना, इसको आप किससे रिप्रेजेंट करते हो, टी एन से रिप्रेजेंट करते हो या ए एन से भी आप कर सकते हो। तो जो टी एन है या ए एन है इसको आप कहते हो जनरल टर्म, टर्म। तो अगर आप ऑब्जर्व करो इस जनरल टर्म के फॉर्मूले में अलग से लिखवा देता हूँ इसको, तो जनरल टर्म का फॉर्मूला है a plus n minus 1 d, इसको आप कहते हो जनरल टर्म फॉर्मूला या nth term formula, ठीक है। अच्छा, ये जो मैंने लिखी है इसको आप कहते हो स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ एपी। ये स्टैंडर्ड फॉर्म है एपी की, जिसमें जो जनरल टर्म आपको नजर आ रही है वो क्या है यहाँ पे a plus n minus 1। तो अगर आप इसमें देखो चार चीजें आपको नजर आ रही हैं, first term, common difference, number of term और जनरल टर्म या nth term आप इसको बोल दो। तो ये चार चीजें हैं, अगर आपको कोई भी वो तीन दे दें तो आप चौथी निकाल सकते हो इसके अंदर। तो यही आगे आप सवाल आएंगे जिसमें आपको दो तीन तीन पता होंगी, चौथी आप निकाल लोगे। और इसके थोड़े डिफरेंट सवाल भी आएंगे, वो भी हम देख लेते हैं। तो 4.1 की थ्योरी यही है, अरिथमेटिक का जनरल टर्म फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, 4.1 आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। मैं एग्जाम्पल सॉल्व नहीं करवा रहा क्योंकि एग्जाम्पल सारी कवर है 4.2 के अंदर। कोई ऐसी एग्जाम्पल मुझे नजर नहीं आई कि जिसमें कोई अलग कॉन्सेप्ट लिखा हुआ जो एक्सरसाइज नहीं है, तो इसलिए डायरेक्ट एक्सरसाइज को हम सॉल्व करते हैं। किसी का कोई सवाल है यहाँ तक तो पूछ लो। अच्छा जी, सबसे पहला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, find the indicated term in each of the following AP। वो आपको बोल रहे हैं कि जो भी सीक्वेंस अरिथमेटिक जो भी सीक्वेंस गिवन है ना, इसमें आप इंडिकेटेड टर्म निकालो। इंडिकेटेड मतलब जो आपको उन्होंने बताया है। जैसे पहली सीक्वेंस में बोला हुआ है A12 निकालो, A12 का मतलब 12वीं टर्म। यहाँ पे TN की जगह आप AN भी लिख सकते हो, बुक ने AN लिखा हुआ है तो कंफ्यूज नहीं होना, एक ही बात है। तो A12 का मतलब 12वीं टर्म निकालो। पार्ट नंबर 2 में बोला हुआ है A10 मतलब 10वीं टर्म निकालो। तो बहुत इजी कॉन्सेप्ट है ये, मैं आपको करवाता हूँ। मुश्किल सी पार्ट नंबर 6 लग रहा है ना, फ्रैक्शन वाली है, तो मैं जरा वो करवाता हूँ आप लोगों को। आपको A6 निकालना मतलब छठी टर्म निकालनी है। अब देखो इस सवाल में तो आपको बोला हुआ है ना कि अरिथमेटिक है ये, पेपर में अगर आपके पास सवाल आ जाए और एक सीक्वेंस दे दें आपको, आपको ना बताएं कि अरिथमेटिक है कौन सी सीक्वेंस है, बस एक सीक्वेंस दे दें और बोलें कि यार इसमें छठी टर्म निकालो या 10वीं टर्म निकालो, तो आपने सबसे पहले चेक करना होगा वो सीक्वेंस है कौन सी सीक्वेंस है ना। ज्यादातर आप लोगों की बुक में एपी, जीपी, एचपी, तो चेक कैसे करोगे? एपी को चेक करने का तरीका क्या होता है, आप कॉमन डिफरेंस निकाल के देखते हो। आप कम से कम दो डिफरेंस निकालोगे, अगर वो डिफरेंस आपस में बराबर आ रहे हैं तो आप समझ जाओगे वो अरिथमेटिक है। तो इस सवाल में तो लिखा हुआ है ना, लेकिन मैं आप लोगों को ऐसे करवाऊंगा सवाल जैसे आपको नहीं पता ये कौन सी सीक्वेंस है। आप सबसे पहले चेक करोगे क्या ये एपी है। जब आप पता चल जाए कि ये एपी है, फिर आप एपी का जनरल टर्म का फॉर्मूला यूज करके छठी टर्म निकालोगे। तो हम कैसे पता करेंगे जरा देख लो। सबसे पहले आप क्या करो, डिफरेंस निकालो। सबसे पहले मैं इन दो का डिफरेंस निकालता हूँ, 1/2 माइनस 1/3 किस तरह निकाल, तो अगर आप देखो 1/6 आ रहा है, डिफरेंस क्या है शुरू के दो टर्म के दरमियान 1/6। फिर आप इन दो टर्म के दरमियान डिफरेंस निकालो, 2/3 माइनस 1/2, अगेन एलसीएम यहाँ पे 6 है, ये हो जाएगा 4, यहाँ हो जाएगा 3, अगेन 1/6 आ रहा है। इस सवाल में करने की जरूरत है नहीं क्योंकि सवाल में उन्होंने बोला भाई एपी है, लेकिन मैं आपको ऐसे करवा रहा हूँ, पेपर में इस तरह आता नहीं है नॉर्मली। पेपर में अगर आते हैं सवाल तो बोलते हैं सीक्वेंस है भाई, जनरल टर्म निकालो या 10वीं टर्म निकालो, तो आप पहले चेक करोगे। तो अरिथमेटिक को आपने इस तरह चेक करना है कि अब देखो दोनों डिफरेंस बराबर है ना, तो समझ जाना यार ये एपी है, क्योंकि अरिथमेटिक के अंदर डिफरेंस जो है वो सेम होता है। तो जब इस मौके पे मतलब जब आ जाओ फिर आप लिख दो कि जो गिवन सीक्वेंस है, given sequence is AP, given sequence जो है वो एपी है। जैसे ही आपने आइडेंटिफाई कर लिया, आप जरा सवाल के सॉल्यूशन पे आ जाओ। सॉल्यूशन क्या होगा भाई, आपको इसकी छठी टर्म निकालनी है। छठी टर्म कैसे आएगी, आप जनरल टर्म का फॉर्मूला बना लो, उसमें एन की जगह 6 पुट कर देना। डाटा आपको क्या गिवन है, पहली टर्म है यहाँ पे 1/3 और कॉमन डिफरेंस आपने अभी निकाल लिया 1/6। तो हम एक जनरल टर्म का फॉर्मूला बनाते हैं। जनरल टर्म का फॉर्मूला ये होता है, ए की वैल्यू पुट कर दो 1/3, कॉमन डिफरेंस है यहाँ पे 1/6, ठीक है। ये आपके पास जनरल टर्म का फॉर्मूला आ गया। अच्छा, नॉर्मल क्या होता है कि दो तरीके होते हैं। अब आपको पता है यहाँ पे छठी टर्म आपको निकालनी है ना, तो आप यहाँ पे n की वैल्यू 6 पुट कर दो, मतलब इस फॉर्मूले में ना डायरेक्ट n की वैल्यू 6 पुट कर दो। एक तरीका तो ये होता है कि डायरेक्ट n की वैल्यू 6 पुट करो और आपके पास छठी टर्म आ जाएगी। एक तरीका क्या होता है कि आप जनरल टर्म पहले मालूम कर लो, जैसे ही आपके पास जनरल टर्म आ जाएगी, अब उस जनरल टर्म में आप n की जो भी वैल्यू पुट करना चाह रहे हो आप पुट कर सकते हो। तो इस वाले मेथड में फायदा ये होगा कि सिर्फ छठी टर्म नहीं आ सकती, आप कोई भी टर्म निकाल सकते हो, क्योंकि आपने जनरल टर्म निकाल ली ना, अब आप उसके अंदर n की वैल्यू पुट करते जाओ। जबकि अगर मैं डायरेक्ट n की जगह 6 पुट कर दूंगा ना, तो अब मेरे पास डायरेक्ट छठी टर्म ही आएगी।
तो सवाल पे कोई असर नहीं पड़ेगा, आपकी मर्जी है। मैं प्रेफर करता हूँ कि जनरल टर्म एक दफा आ जाए, जनरल टर्म आ जाए तो फायदा हो जाएगा आपको। अब आप एन की कोई भी वैल्यू पुट करना चाह रहे हो आप पुट कर सकते हो, ठीक है। तो अगर कोई कहता है कि सर मुझे नहीं काम करना, तो मैं कहूंगा भाई ना करो, किसने जबरदस्ती आप पे किए कि काम करो। लेकिन मैं पहले इसकी जनरल टर्म बना रहा हूँ। और जनरल टर्म कैसे बनाओगे, यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 6 है, तो एलसीएम क्या हो जाएगा 6, तो ये 2 टाइम जाता है तो ये हो जाएगा 2, और ये तो 1 टाइम ही जाता है, ऊपर आ जाएगा n - 1। तो अगर आप देखो ये आपने जनरल टर्म निकाल लिया। मजीद अगर आप इसको सिंप्लीफाई करना चाह रहे हो इस तरह करो कि ऊपर n है और 2 - 1 क्या होता है 1 के बराबर। अब देखो ये जनरल टर्म आ गई है। अगेन मैंने बताया ये आपको थोड़ा शायद लंबा लगे, ऐसे इतना लंबा तरीका भी नहीं है, लेकिन ये जनरल टर्म आपने निकाल ली है। अब आप दुनिया जहां की कोई भी टर्म निकाल सकते हैं यहाँ पे। तो आपको बोला था कौन सी टर्म निकालनी है, छठी टर्म निकालनी है। पहले तो मैं यहाँ पे ए वाली नोटेशन यूज कर लेता हूँ, क्योंकि पुरानी बुक में टी वाली होती थी तो मेरी आदत टी के साथ है। चलो हम यही वाला कर लेते हैं। तो अब आपको छठी टर्म निकालनी है, आप क्या करो, put n is equal to 6, n is equal to 6 put करो, ये हो जाएगा a6, 6 put करो, ये हो जाएगा 6 + 1 अपॉन 6, तो ये क्या आंसर आ जाएगा 7/6। इसका मतलब जो सीक्वेंस की जो छठी टर्म है वो क्या है, 7/6 है। तो आप इस आंसर को डब्बा बना दो, ये आपका फाइनल आंसर है, छठी टर्म यहाँ पे 7/6। ठीक है, दोनों तरीके मैंने बता दी, जो आपको अच्छा लगे आप उस तरीके से कर लेना। अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर 2 पे आज लिखा हुआ है find the first 5 terms of the following arithmetic. तो अब जरा इसमें देख लो कि किस तरीके से आपने करना है। पार्ट नंबर 1 तो बड़ा ईजी है बच्चों, n की वैल्यू 1 पुट करना, पहली टर्म आ जाएगी, 2 पुट करना दूसरी, तो पार्ट 1 तो आप लोग कर लोगे। इसी तरह पार्ट नंबर 3 को देखो, वो भी हो जाएगा। डायरेक्ट n की वैल्यूज पुट करनी है 1 2 3 करते करते, और आपके पास शुरू के 5 टर्म आ जाएंगे। मसला आपको हो सकता है पार्ट नंबर 2 में, 4 में, 5 में, 6 में, तो कैसे करना है जरा वो आ जाता है। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 2 के ना पार्ट नंबर 2 पे आ जाओ। आपको फॉर्मूला दिया हुआ है an - 2 का। देखो नॉर्मली आपको ना जनरल टर्म का फॉर्मूला दिया जाता था, जनरल टर्म में यहाँ पे n आ रहा होता है, ठीक है। आप उसमें क्या करते हो, n की वैल्यू पुट, जैसे n की वैल्यू 1 पुट करोगे तो पहली टर्म आ जाएगी, 2 पुट करोगे दूसरी टर्म आ जाएगी, 3 पुट करोगे तीसरी आ जाएगी। लेकिन यहाँ पे आपको फॉर्मूला दिया हुआ है an - 2 का, तो अब आप यहाँ पे n की जगह 1 पुट नहीं कर सकते, क्योंकि n की जगह अगर 1 पुट करोगे तो ये 1 - 2 हो जाएगा, मतलब आपके पास ये चीज आ जाएगी, इसकी तो कोई सेंस नहीं है, -1 कोई सेंस नहीं बनेगी। तो इसमें n की जगह 1 नहीं आप पुट कर सकते। इसी तरह n की जगह 2 भी नहीं पुट कर सकते, क्योंकि 2 पुट करोगे यहाँ पे 0 आ जाएगा। 0 टर्म का मतलब क्या है? वैसे कुछ ऐसी जगह हैं कंप्यूटर साइंस में, आप जो सीक्वेंस होती है ना उसको 0 से भी स्टार्ट करते हो। हम नॉर्मली सीक्वेंस 1 से स्टार्ट करते हैं ना, आप कितनी ऐसी सीक्वेंस दोगे जो 0 से स्टार्ट हो रही होती है। आप लोगों के लेवल पे normally first term, second term, third term, लेकिन ऐसी भी सीक्वेंस जीरोथ टर्म फिर फर्स्ट टर्म इस तरह आती है। और अगर आप यूनिवर्सिटी लाइफ में जाओगे तो ऐसे भी आपको मिलेंगी मैथ के अंदर सीक्वेंस जो नेगेटिव से भी स्टार्ट हुई होती है, मतलब 3 टर्म, जैसे आप पढ़ते हो ना 3 टर्म, ये है -3 term, -2 term, -1 term, फिर 0 टर्म, फिर फर्स्ट टर्म। तो ये आप लोगों के लेवल पे फर्स्ट से स्टार्ट हो रही है बात, वरना बाकी जगह आप लोगों को नजर आ जाएगा कि 0 टर्म भी होगी और नेगेटिव टर्म भी हो सकती है, लेकिन आप लोगों के लेवल पे इसकी सेंस नहीं बन रही, ठीक है। तो यहाँ पे आप n की जगह 2 भी नहीं पुट कर सकते। इसका मतलब सबसे पहले आप n की जगह क्या पुट करोगे, यहाँ पे 3 पुट करोगे। तो हम यहाँ पे सबसे पहले पुट करेंगे सॉल्यूशन में। आपको शुरू की 5 टर्म निकालनी है, तो पहली टर्म आप कैसे निकालोगे, आप लिखो फॉर फर्स्ट टर्म के लिए क्या करोगे, n की वैल्यू 3 पुट करोगे। तो फॉर एग्जाम्पल इसको हम 1 का नाम दे देते हैं, तो 1 में पुट करो, यहाँ पे n की जगह 3 पुट करोगे हो जाएगा 3 - 2, यहाँ पे भी n की जगह 3 पुट कर दो, जाएगा पहली टर्म आ जाएगी 9 - 5 4, ये आपकी पहली टर्म आ गई। इसी तरह आप लिखोगे फॉर टर्म, सेकंड टर्म में आप क्या करोगे, अब n की जगह पे आप 4 पुट करोगे, यहाँ पे जब आप 4 पुट करोगे हो जाएगा 4 - 2। इसी तरह यहाँ पे n की जगह 4 पुट करो तो जो सेकंड टर्म है वो यहाँ पे आ जाएगी 12 - 5 7, तो सेकंड टर्म आ जाएगी 7। इसी तरह बच्चों आप लोगों ने यहाँ पे थर्ड टर्म निकालनी है, थर्ड टर्म में n की जगह 5 पुट करना, इस तरह करते करते आपने बाकी टर्म निकालनी है।
सर एन की वैल्यू 3 से कैसे शुरू हुई?
लो यही तो अभी पूरी इतनी देर लगाई है मैंने इसके ऊपर कि भाई n की जगह 2 पुट कर सकते हो। ऐसे मुझे बताओ जब मैं 2 पुट करूंगा तो क्या आंसर आएगा, बताओ, इतना टाइम नहीं है। n की जगह मैं यहाँ पे 2 पुट करूंगा तो क्या आएगा,
सर यहाँ पर 4 अपना 2, सॉरी।
तुम सही तरह समझ ही नहीं रहे भाई। सिंपल सी मैथ है, n की जगह 2 पुट करूंगा 2 - 2 0 होता है। ये मैंने पॉइंट बता दिया डिटेल में, मैं इसलिए नहीं दोबारा बताना चाह रहा कि ये कुछ भी नहीं है, ये तुम रिकॉर्डिंग से देख लेना, ये पॉइंट कुछ भी नहीं है। मैं ये बात बताइए कि n की जगह 2 पुट करोगे ना तो 2 - 2 0 हो जाएगा। 0 टर्म की सेंस नहीं बनती, आप फर्स्ट टर्म से स्टार्ट करते हो, 0 टर्म का मतलब नहीं बनेगा। इसी तरह मैं n की जगह 1 भी पुट नहीं कर सकता क्योंकि 1 - 2 का मतलब -1, -1 की सेंस नहीं बनेगी ना। तो यहाँ पे सबसे पहले 1 आना चाहिए, और 1 कब आएगा, जब आप n की वैल्यू 3 पुट करोगे। इसको इस तरह भी समझ सकते हो, ये n - 2 1 कब होगा, ये n - 2 1 होगा 3 के ऊपर। टर्म अगर आपने निकालनी है तो अब यहाँ पे 3 पुट करोगे तो यहाँ पे 1 आ रहा होगा, ये रिप्रेजेंट करेगा पहली टर्म को, इसलिए नहीं आएगा।
सही है सर।
That's why आपने 3 से स्टार्ट करना है यहाँ पे। अच्छा एक पॉइंट मैं पास्कल सीक्वेंस में बहुत दफा बताना चाहता हूँ, पता नहीं जहन से निकल जाता है कि पास्कल सीक्वेंस में आपने दो पढ़े ना, एन और आर, तो जहन में रखना, ये बुक ने भी मेंशन किया हुआ है कि एन हमेशा ग्रेटर होगा आर। ऐसा नहीं कोई सवाल हो सकता है कि जिसमें आर ग्रेटर हो जाए। तभी मैंने बताया था आर 0 से स्टार्ट होता है, मतलब वो एन से या तो कम होगा या एन के बराबर होगा। कब? बिल्कुल आखिर में। अगर आपको याद हो कि अगर एन की वैल्यू 5 है तो आप R 0 1 2 3 4 5, that's it. R N से ग्रेटर नहीं हो सकता, या तो कम कम होगा या एन के बराबर होगा, आर कभी ग्रेटर नहीं हो सकता। तो ये चीज मैंने लिखी है कि एन जो है वो हमेशा आर से ग्रेटर होगा या कभी एन आर के इक्वल होगा, ठीक है। तो ये पॉइंट बुक ने मेंशन किया हुआ था, मैं बताना भूल गया था, ध्यान में रख लेना इसको भी।
अच्छा, सवाल को बाकी कर लेना। थर्ड टर्म के लिए आप n की जगह 5 पुट करना, फोर्थ के लिए n की जगह 6 और फिफ्थ के लिए n की जगह 7 पुट करना और आपके पास आंसर आ जाएगा। ठीक है। अच्छा, इसका एक और तरीका भी होता है, जरा देख लो, वो कोई इतना मुश्किल तरीका नहीं है। वो ये है कि अगर आपके पास nth term आ जाए ना, ये nth term नहीं है, ये तो n-2 term का फॉर्मूला आपको दिया हुआ है ना। अगर आप किसी तरह इस चीज का फॉर्मूला निकाल लो तो फिर तो लाइफ आपकी काफी आसान होगी। आप बस n की वैल्यूज पुट करते जाना, 1 2 3 4 5 और 5 टर्म आ जाएंगी। तो an -2 से आप an का फॉर्मूला कैसे निकालोगे, जरा गौर से समझना, छोटी सी चीज है। क्या है, यही सीक्वेंस है ना, इसको कंसीडर करो an -2 3n -5। आप क्या करो, आप इस n -2 की जगह पे, गौर से समझना, मैं लेट करता हूँ ये n -2 जो है ना ये x के बराबर है, कंसीडर कर लो। ये n -2 जो है ये किसके बराबर है, x के बराबर है। तो यहां से n की वैल्यू निकालो, n क्या हो जाएगा 2 + x। आप पुट कर दो इस फॉर्मूले के अंदर, n -2 की जगह आप x put कर दो तो जगह ax। इसी तरह यहाँ पे n की जगह वैल्यू पुट कर दो, n की वैल्यू क्या आई है 2 + x। तो सॉल्व करो, 3 2 6, 3 को x से करो 3x अपनी जगह पे, तो ये हो जाएगा 3x + 1। नतीजे पहुंच जाओगे, आपके पास ax आ जाएगा। अच्छा, x मैंने सिर्फ वेरिएबल को डिफरेंट करने के लिए किया था, अगर मैं यहाँ पे इसको n के बराबर लेट करता आप कंफ्यूज हो जाते, तो मैंने इसको डिफरेंट करने के लिए x late किया था। कोई भी वेरिएबल आप यूज कर सकते हो। तो जब आपका ये आंसर आ जाए ना, अब आप क्या करो, x की जगह पे दोबारा n put कर दो, तो ये आपके पास nth term का फॉर्मूला आ जाएगा। अब आपको घबराने की जरूरत नहीं है, इस nth term के फॉर्मूले में आप n की वैल्यूज पुट करते जाओ, आंसर आता जाएगा। फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट टर्म निकालनी है ना, n की जगह 1 पुट करो, 1 आएगा, 3 1 3, 3 + 1 4, देखो फर्स्ट टर्म 4 आ रही है। इसी तरह n की जगह 2 पुट करो, 3 2 6, 6 + 1 7, आपको दूसरी टर्म मिल जाएगी। तो या तो आपके पास तरीका ये है कि जो उन्होंने ये वाला फॉर्मूला दिया हुआ है ना, इसकी मदद से आप nth term का फॉर्मूला निकाल लो, और जैसे ही nth term का फॉर्मूला आ जाए, अब आप n की वैल्यू 1 2 3 4 5 पुट करो और शुरू की 5 टर्म आ जाएगी। या फिर आप थोड़े ध्यान से n की वैल्यू पुट करो ताकि आपके पास डायरेक्ट पहली दूसरी तीसरी ये सब टर्म्स आ जाए। दोनों तरीके से आप इस सवाल को कर सकते हो। ये सवाल इस किस्म का आगे भी आएगा, पार्ट नंबर 3 है, वहां पे भी इसे हम करेंगे ये काम, लेकिन देखते हैं किस तरह करना है। अच्छा, पार्ट नंबर 3 तो हमारा हो गया। पार्ट नंबर 4, पार्ट नंबर 5 सेम किस्म का है, और ये आपने अभी 4.1 के अंदर भी किया क्वेश्चन नंबर 3 के अंदर, तो हम इस पे भी इतना टाइम जाया नहीं करेंगे। मैं कौन सा फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो, या चलो पार्ट नंबर 5 करवाता हूँ, उसमें दोनों चीजें कवर हो जाएंगी। क्वेश्चन नंबर 2 का पार्ट 5 है, an minus 1 is equal to n plus 2 A1 is equal to 2। आपको ना एक जनरल सीक्वेंस के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है। ये सीक्वेंस के बारे में इंफॉर्मेशन क्या है कि जो nth term है माइनस n minus 1 वाली टर्म, इसका रिजल्ट किसके बराबर आएगा, n plus 2 के बराबर आएगा। अब इसको भी समझाने का एक तरीका है, लेकिन मैं बहुत डिटेल में जा नहीं रहा, आप एग्जाम्पल लेके समझ सकते हो कि जो पांचवी टर्म माइनस चौथी टर्म जो है वो बराबर होगी 5 प्लस 2 के, एन यहाँ पे 5 है। तो खैर उसको छोड़ दो, इतना को डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। ये आपको एक फॉर्मूला दिया हुआ है और आपको इन्फॉर्मेशन क्या पता है कि फर्स्ट टर्म इस सीक्वेंस की 2 है, और आपको क्या करना है, ये फर्स्ट टर्म गिवन है ना, आपको बाकी टर्म्स यहाँ पे निकालनी है, मतलब 5 निकालनी थी ना, तो पहली तो गिवन है, बाकी आपने 4 टर्म जो है वो यहाँ पे निकालनी है। अब कैसे निकालोगे? सबसे पहले तो आप इस फॉर्मूले को ना इस फॉर्म में कन्वर्ट कर दो, an minus 1 को उधर ले जाओ जगह जाके, n plus 2 को मैं अलग कंसीडर कर रहा हूँ, ब्रैकेट ना भी लगाओ कोई फर्क नहीं पड़ेगा इससे। अब आपको पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी टर्म आप पांचवी निकालनी है। पहली आपके पास है, दूसरी से लेके पांचवी निकालनी है। अब यहाँ पे n की जगह हम क्या पुट करेंगे, क्वेश्चन बता सकता है? तो है, दूसरी टर्म निकालने के लिए क्या करेंगे, देखो यहाँ पे नॉर्मली बच्चे क्या करते हैं, उनकी वो रट्टा मारा होता है ना कि n की जगह हमने नॉर्मली 1 पुट करना होता है, वो यहाँ पे 1 पुट कर देंगे। 1 पुट करने से नुकसान हो जाएगा, यहाँ पे 1 माइनस 1 है ना, यहाँ पे 0 आ जाएगा और 0 अलाउड नहीं है। तो आप क्या करो सबसे पहले, और वैसे भी आपको दूसरी टर्म निकालनी है ना, दूसरी टर्म कैसे आएगी, जब आप n की जगह यहाँ पे 2 पुट करोगे, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले आप n की जगह पे 2 पुट करो, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा a2, ये हो जाएगा a2 minus 1, n की जगह आपने 2 पुट कर दिया। इसी तरह यहाँ पे भी n की जगह 2 पुट कर दो, ये सिचुएशन हो जाएगी। तो a2 minus 1 मतलब ये हो जाएगा a1, ये होता है 4, और फर्स्ट टर्म सवाल में गिवन थी 2 के बराबर है, आपके पास दूसरी टर्म आ जाएगी जो कि 6 के बराबर है। बस आपने फॉर्मूले में n की जगह 2 पुट करना है और आपके पास यहाँ पे दूसरी टर्म आ जाएगी। इसी तरह दोबारा देख लो, n की जगह पे हम 3 पुट करते हैं, ये हो जाएगा a3, यहाँ पे n की जगह 3 पुट करो, इसी तरह यहाँ पे आप n की जगह 3 पुट करो। अच्छा जी, अब सॉल्व करते हैं, ये हो जाएगा a2 और 3 प्लस 2 क्या होता है 5 के बराबर। दूसरी टर्म आपने निकाल ली है, 6 आई थी, यहाँ पे तीसरी टर्म क्या हो जाएगी 11 के बराबर। तो देखो पहली टर्म आपको दे दी थी, दूसरी टर्म आपने निकाल ली, तीसरी निकाल ली, इसी तरह आपने चौथी और पांचवी टर्म निकाल ली। तो यार अब ये कोई मेरे लिए कोई नहीं है, ये दोनों सवाल आप लोग कंप्लीट कर लेना, क्योंकि टाइम ज़ाया करने का फायदा नहीं है, कोई खास चीज सीखोगे नहीं इससे आप लोग, बाकी आप लोग को ट्राई करना है इसके आगे, इस तरीके से आप निकालोगे। अच्छा बिलफर्ज मैं आपको एक सिचुएशन दे रहा हूँ, जरा देखना है कौन इसका जवाब देता है। अगर ये वाली आपको फॉर्मूला दे दें वो, और आपको बोलें कि इसकी फर्स्ट टर्म 2 है, एग्जैक्ट यही सिचुएशन है, मैंने यहाँ पे माइनस की जगह प्लस कर दी है, पहली टर्म आपको दे दी है, अब आप दूसरी टर्म कैसे निकालोगे?
दूसरी टर्म तो निकल जाएगी यार यहाँ पे,
सर 1 ही पुट करेंगे और a n plus 1 को इस तरफ ले आएंगे।
नहीं, हाँ एक्सीलेंट। यहाँ पे अगर आप n की जगह 2 पुट करोगे ना तो फंस जाओगे। यहाँ पे 2 हो जाएगा, ये हो जाएगा a2, यहाँ पे 2 पुट करो ये हो जाएगा 2 + 1 3। तो यहाँ पे आ रहा होगा दूसरी टर्म, यहाँ पे आ रहा होगा तीसरी टर्म। ना आपको दूसरी पता है ना आपको तीसरी पता है, निकाल ही नहीं पाओगे। इसी तरीके से अगर आप n की जगह 3 पुट करोगे तो यहाँ पे 3 आएगा, यहाँ पे 4, ना तीसरी पता है ना चौथी पता है। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, n की जगह 1 पुट करोगे, आपको यहाँ पे दूसरी टर्म निकालनी, लेकिन n की जगह 1 पुट करोगे। जब मैं यहाँ पे n की जगह 1 पुट करूंगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 1 + 1 2, यहाँ पे n की जगह 1 पुट कर दो तो फायदा ये होगा 1 + 2 3 होता है ना, इसको इधर ले आओ, a2 का फॉर्मूला बन जाएगा a1 और ये 3 जाके -3 हो जाएगा। या तो सवाल में आप शुरू में ही ऐसा कर लो कि इस n + 2 को आप इधर ले जाओ और an + 1 का फॉर्मूला निकाल लो। ये जनरल फॉर्मूला में बस आपको ये चीज ध्यान में रखनी है कि जो बड़ी चीज है ना वो आपकी लेफ्ट हैंड साइड पे है। जैसे यहाँ पे बड़ा क्या था an, मैंने लेफ्ट हैंड साइड पे रखा था। यहाँ पे बड़ा क्या होगा an + 1, तो इसको लेफ्ट हैंड साइड पे रखना, बाकी को आप एक तरफ, और फिर n की वैल्यूज पुट करके आप वो टर्म्स निकालते जाना। ठीक है, तो यहाँ पे पहली टर्म तो आपको पता है, दूसरी टर्म आ जाएगी, इसी तरीके से फिर बाकी टर्म भी आप निकालते जाना।
सर एक चैप्टर वाइज क्वेश्चन है।
चैप्टर वाइज क्वेश्चन है।
मतलब एक चैप्टर के मुतालिक एक क्वेश्चन मेरे पास आया है अभी, मतलब कि मैंने अभी नोटिस किया चैप्टर में कि हम एन जो है, जो हमारी nth term है, जो हमारी मैं कह दूं एक लिमिट है, उसमें हम हर रोज ना एक पॉजिटिव नंबर डालना है, एक पॉजिटिव इंटीजर नंबर डालना है।
अच्छा,
हम नेगेटिव डाल सकते हैं वैसे इसमें?
तो भाई अभी तो पश्तो में ये बात सिखाई थी, तो पता नहीं लेट ज्वाइन किया था क्या किया था, यहीं पे मैंने बात सिखाई थी कि हाँ, तो ये फिर एक लेट ज्वाइन किया ना, बहुत अच्छी बात बताई है, टाइम बच गया मेरा।
सर लेट ज्वाइन किया है।
ये सवाल जब मैंने समझाया था ना तो इसमें मैंने डिस्कशन की थी, मैंने बोला था एन की नेगेटिव भी हो सकती है, एन की वैल्यू 0 भी हो सकती है, एन की वैल्यू पॉजिटिव भी होती है, लेकिन आप लोगों के लेवल पे हम 1 से स्टार्ट करते हैं। यूनिवर्सिटी लेवल पे आपको ऐसी भी सीक्वेंस नजर आएंगी जिसमें 0 भी आ रहा होगा, ऐसी भी सीक्वेंस नजर आएंगी जिसमें आपके पास कोई नेगेटिव टर्म भी होगी। मतलब यहाँ पे आप लोगों के लेवल पे इसकी सेंस नहीं बन रही कि -3 टर्म कौन सी होती है, लेकिन यूनिवर्सिटी में जाके सेंस बन जाएगी इसकी। मैथ में एक कोर्स है, उसमें जब आप पढ़ोगे ना, कैलकुलस के अंदर एक बुक है एच के दास की, उसमें ये उन्होंने पूरी नोटेशन भी लिखी हुई है कि सीक्वेंस की नोटेशन भी होती है। उसका ये होता है कि फॉर एग्जाम्पल अगर ये सीक्वेंस लिखी है ना 1 2 3 4 5 6, तो वो सीक्वेंस कली ब्रैकेट में देंगे आपको और ये एक एरो लगा देंगे। जब तुमने पूछा है तो मेरे अंदर जो नॉलेज है तो मैं तो दूंगा, फिर ये एरो लगा देंगे इस तरह। अब इसका मतलब क्या होगा, ये आपको बताना चाह रहे हैं कि जहां जिस टर्म पे एरो होगा ना, इसका मतलब वो 0 टर्म है। तो जो 3 है इसको हम बोलेंगे 0 टर्म, 4 जो है ये होगी फर्स्ट टर्म, ये हो जाएगी सेकंड टर्म, ये हो जाएगी थर्ड टर्म। तो 0 से पहले वाली कौन सी टर्म होंगी, नेगेटिव वाली सारी। इसको आप बोलोगे -1 टर्म, इसको बोलोगे -2 टर्म।
यहाँ पे आपकी सेंस नहीं बनेगी इसलिए क्योंकि हम कंसीडर करते हैं यार, नेचुरल बात कंसीडर करते हैं कि यार पहली से स्टार्ट करते हैं, पहली टर्म दूसरी टर्म। फिजिकल सेंस में -3 टर्म -2 टर्म की सेंस बनती नहीं है, लेकिन मैथ में हर चीज की सेंस बन जाती है। तो ये आप लोगों के लेवल पे नहीं है, लेकिन यूनिवर्सिटी लेवल पे ये नोटेशन भी होती है, वहां पे सेंस बन जाएगी, नेगेटिव भी पुट कर रहे होगे। अब मजीद मुझे Detail में ना लेके जाओ भाई, बहुत ही निकल जाएगा टॉपिक से।
सही है, thank you very much.
अच्छा, पार्ट नंबर 6 जो है इसमें आपको बस ए की वैल्यू दी हुई है, मैंने बताया था ए, अगर खाली ए लिखा हुआ ना, अब देखो उन्होंने कुछ डिस्क्राइब नहीं किया हुआ इसके बारे में, लेकिन बाय डिफॉल्ट ए का मतलब क्या होता है कि फर्स्ट टर्म है। अगर A1 लिखा जाए इसका मतलब फर्स्ट टर्म बनेगा, अगर खाली ए लिखा जाए तो इसका मतलब भी फर्स्ट टर्म है। इस चीज को आप लोग ध्यान में रखना। अच्छा जी, तो फर्स्ट टर्म आपको दे दी है और आपको बोला है कि जिस सीक्वेंस की बात की जा रही है ना, उस सीक्वेंस के अंदर 3 कंसेक्यूटिव टर्म पिक की हुई है। जो भी सीक्वेंस चल रही होगी ना, उस सीक्वेंस के अंदर 3 कंसेक्यूटिव टर्म पिक करके आपको उन्होंने दे दिया। क्या जो सीक्वेंस आप निकाल रहे हो उसकी पहली टर्म 5 है और उसी सीक्वेंस के अंदर 3 कंसेक्यूटिव टर्म हमने पिक की है और वो आपको दे दी है। आप सीक्वेंस मालूम करो, मतलब उस सीक्वेंस की शुरू की 5 टर्म मालूम करो। अब देखो फर्स्ट टर्म तो आपको पता है ए जो है वो यहाँ पे 5 है, मतलब आप इसको इस तरह लिख सकते हो कि जो फर्स्ट टर्म है वो तो 5 है, तो आपको पता है। बाकी टर्म आप कैसे निकालोगे, आप यहाँ पे जस्ट कॉमन डिफरेंस निकाल लो। इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया होगा ये एपी है, सवाल में मेंशन है ना कि अरिथमेटिक है सारी की सारी, जो भी एग्जांपल्स आपको दी गई हैं सब अरिथमेटिक की दी है क्वेश्चन नंबर 2 में। तो आपको पता है कि एपी है, इसका मतलब कॉमन डिफरेंस सेम रहेगा, तो किसी तरह कॉमन डिफरेंस पता चल जाए। अगर आप ऑब्जर्व करो कॉमन डिफरेंस ही तो था जो आप यहाँ पे मालूम करते थे, तो कॉमन डिफरेंस मतलब मालूम नहीं करते थे, है तो ये कॉमन डिफरेंस है ना, दो टर्म्स के दरमियान डिफरेंस, लेकिन वो जनरल फॉर्म में दिया होता था यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे दो टर्म के दरमियान कॉमन डिफरेंस आप निकाल सकते हो आसानी से। कैसे? आप खुद देखो 23 और 26 के दरमियान डिफरेंस क्या है, 3 का। 26 और 29 के दरमियान डिफरेंस क्या है, 3 का। इसका मतलब यहाँ पे कॉमन डिफरेंस क्या है, 3 के बराबर। तो जब आपको कॉमन डिफरेंस पता चल जाए एपी का, तो अब आपके लिए 5 टर्म निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। पहली टर्म तो 5 है, दूसरी टर्म कैसे आएगी कि पहली टर्म के अंदर आप कॉमन डिफरेंस ऐड कर दो, मतलब 5 के अंदर आप 3 को ऐड कर दो तो दूसरी टर्म आ जाएगी। तीसरी टर्म कैसे आएगी, आप दूसरी टर्म के अंदर कॉमन डिफरेंस को ऐड कर दो, दूसरी टर्म 8 आई है, 8 के अंदर 3 ऐड करो तो ये हो जाएगा 11। और चौथी टर्म कैसे आएगी कि तीसरी के अंदर आप कॉमन डिफरेंस ऐड कर दो और फिर जो पांचवी टर्म है वो यहाँ पे 17 हो जाएगी। ठीक है, फिल ही कर देता हूँ कौन सा रह गया यहाँ पे, A4 plus D ये हो जाएगा 14 प्लस 3, तो जो पांचवी टर्म है वो यहाँ पे 17 आ जाएगी। तो शुरू की 5 टर्म आपने निकाल ली। इस तरीके से आप पार्ट नंबर 6 को अटेम्प्ट करोगे।
स्क्रीनशॉट ले लो इसका। इस जरा क्वेश्चन नंबर 3 भी समझ लो, क्योंकि बच्चों वाले क्वेश्चन है, आप लोग खुद ही ट्राई करना। क्वेश्चन नंबर 3 में आपको वही एक फॉर्मूला दिया हुआ है और बोला हुआ है कि nth term यहाँ पे निकालो। मतलब nth term का फॉर्मूला नहीं दिया हुआ, आपको फॉर्मूला दिया हुआ है इसका n-3 का। इसको आप इस तरह समझ सकते हो कि n-3 term का आपको जनरल टर्म फॉर्मूला दिया हुआ है। नॉर्मली आप बोलते हो ना nth term का फॉर्मूला, ये है n-3th term का फॉर्मूला, जबकि आपको किसका निकालना है, आपको nth term का निकालना है। nth term का मतलब यहाँ पे जस्ट n आना चाहिए। तो एक तरीका इसका निकालने का क्या है, जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि इस n-3 को x के बराबर लेट कर लेना, और जो पूरा प्रोसेस मैंने बताया था ना उसके एंड पे आप nth term का फॉर्मूला निकाल लेते हो। एक तो प्रोसेस वो है, लेकिन वो प्रोसेस बुक ने किया हुआ नहीं है। लेकिन ऐसा कोई गलत प्रोसेस नहीं है, आप करना चाहो करो, लेकिन जो बुक ने एग्जैक्ट ये सवाल बुक में जब एग्जाम्पल मौजूद है तो उन्होंने ये वाला तरीका करवाया, तो मैं भी आप लोगों को रिकमेंड करूंगा आप ये वाला तरीका करना। और ये वाला तरीका बिल्कुल इसी सवाल से रिलेटेड है। क्या कि आप शुरू की एटलीस्ट 3-4 टर्म निकाल लो। जब आपके पास अरिथमेटिक की 3-4 टर्म आ जाती है ना, तो आप उससे आसानी से जनरल टर्म निकाल सकते हो। जैसे यहाँ पे मेरे पास इसकी शुरू की पहली, दूसरी और अगर मैं तीसरी टर्म निकाल लूं तो शुरू की 3 टर्म से आप आसानी से फॉर्मूला निकाल सकते हो अरिथमेटिक के जनरल टर्म का। कैसे? आप शुरू की 3 टर्म निकालो। सबसे पहले मैं n की यहाँ पे क्या वैल्यू पुट करूं कि मेरे पास फर्स्ट टर्म आ जाए, जल्दी बताओ।
4।
4 पुट करेंगे यहाँ पे तो मेरे पास क्या आ जाएगी, पहली टर्म 4 - 3 1 होता है। यहाँ पे 4 पुट करो, 4 2 8, 8 - 5 3, तो पहली टर्म तो मेरे पास 3 आ गई। वैसे जो n के साथ लिखा होता है ना वो कॉमन डिफरेंस होता है, ये इसकी शॉर्टकट होती है, लेकिन आप लोग वो शॉर्टकट पे ना जाओ। कॉमन डिफरेंस यहाँ पे 2 है बाय the way, लेकिन आप लोग इस पे ना जाओ, आप लोग प्रॉपर सॉल्व कर लो इसको। अब n की जगह आपने क्या पुट करना है, 5 पुट करना है, तब आपके पास दूसरी टर्म आ जाएगी ना। तो 5 - 3 2, यहाँ पे 5 पुट कर दो, 5 2 10, 10 - 5, तो n की वैल्यू 5 पुट करके आपने दूसरी टर्म निकाल ली। फिर n की वैल्यू आप 3 पुट करो यहाँ पे, कह रहा हूँ n की, हाँ यहाँ पे तो 3 आएगा, n की वैल्यू आप यहाँ पे 6 पुट करो तो 6 - 3 क्या होता है, 3 के बराबर। यहाँ पे 6 पुट करो, 6 2 12, 12 - 5 7, ये आपके पास तीसरी टर्म आ जाएगी। तो एग्जैक्ट यही काम करना है कि पहली टर्म के लिए n की जगह बस आप वहां पे 4 पुट कर रहे हो, दूसरी के लिए 5, तीसरी के लिए 6 पुट कर रहे हो। जब आपके पास शुरू की 3 टर्म आ जाए, अब जनरल टर्म निकालना आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पे फर्स्ट टर्म 3 के बराबर है, कॉमन डिफरेंस 2 के बराबर है। जनरल टर्म का फॉर्मूला क्या होगा, इसको मैं बाकी यहाँ पे सॉल्व कर देता हूँ। ये जनरल टर्म का फॉर्मूला होता है, तो लिख देना है भाई जनरल टर्म एपी का जो ये फॉर्मूला है, इसमें फर्स्ट टर्म पुट करो 3 है, कॉमन डिफरेंस जो है वो यहाँ पे 2 है, सॉल्व करना आपके पास फाइनल आंसर आ रहा होगा 2n + 1। Solve करके देख लेना। तो जो इसकी nth term है वो क्या आ जाएगी, 2n + 1 आ जाएगी। इस तरह भी आप इसको सॉल्व कर सकते हो। तो बस शुरू की तीन टर्म निकाल लो ताकि कॉमन डिफरेंस आपको पता चल जाए, और पहली टर्म कॉमन डिफरेंस की मदद से आप यहाँ पे जनरल टर्म निकाल लेंगे। बस आपको जनरल टर्म ही निकालनी थी सवाल के अंदर। क्वेश्चन नंबर 4 पे आ जाओ। क्वेश्चन नंबर 4 भी बहुत ही बच्चों वाला है, लिखा हुआ है फाइंड the 20th term. आपको 20th term निकालनी है। सीक्वेंस आपको दी दी है, सीक्वेंस है 1 2 - x 3 - 2x। Generalise language में उन्होंने सीक्वेंस दी हुई है। तो अगर आपने इसकी 20th term निकालनी है तो पहले जनरल टर्म निकालो। जनरल टर्म के लिए आपको ए पता होना चाहिए जो कि 1 है, कॉमन डिफरेंस पता होना चाहिए। अब आपको सवाल में बोला हुआ है, अच्छा सवाल में उन्होंने ये बोला नहीं है कि ये एपी है जीपी है, मतलब मेंशन नहीं किया हुआ कि सीक्वेंस कौन सी है। तो मैंने पहले भी बताया था जब पेपर में आए तो आपको नहीं पता होगा कौन सी सीक्वेंस है। आप पहले डिफरेंस निकाल के देखो दो का कि बाकी ये एपी है या नहीं है। तो पहले आप क्या करो, दो टर्म्स के दरमियान डिफरेंस निकालो, 2 - x -1, तो डिफरेंस निकालो, डिफरेंस क्या आएगा 1 - x। इस तरीके से अब इन दो के दरमियान डिफरेंस निकालो, -2x - 2 - x, तो ये हो जाएगा 3 - 2x - 2 plus x। Solve करो, 3 - 2 1 - 2x plus x minus x। आप देखो दोनों डिफरेंस बराबर आ रहे हैं। तो जब ये बराबर आ जाए आप समझ जाओ कि गिवन सीक्वेंस जो है वो एपी है। तो गिवन सीक्वेंस is AP. जब आपको पता चल जाए, अब आप यहाँ पे इसका जनरल टर्म का फॉर्मूला इस्तेमाल करोगे। ए यहाँ पे 1 है और कॉमन डिफरेंस यहाँ पे 1 - x है। तो ये आपके पास डाटा गिवन है यहाँ पे। आप जनरल टर्म निकालो। जनरल टर्म का फॉर्मूला होता है, याद कर लो, काफी काम का फॉर्मूला है, a plus n minus 1 d। First term 1, n को फिलहाल छोड़ दो, कॉमन डिफरेंस यहाँ पे 1 - x है। तो जरा सिंप्लीफाई करते हैं इसको। n को 1 से करो तो ये n हो जाएगा, n को माइनस x से करो तो माइनस n x, -1 को से करो -1, -1 को माइनस x से करो तो प्लस x हो जाएगा ये, ठीक है। 1 और -1 तो आपस में कैंसिल हो जाएंगे, पीछे क्या बचेगा, पीछे बचेगा n। इन दोनों टर्म से ना आप n common ले सकते हो, इन दोनों टर्म से, तो ये n common लो, यहां से बचेगा 1, यहां से बचेगा माइनस x। ये आपके पास ना जनरल टर्म का फॉर्मूला आ जाएगा। आप डायरेक्ट यहाँ पे n की जगह 20 भी पुट कर सकते थे। मैंने लास्ट सवाल में बताया था कि आपको असल में 20वीं टर्म निकालनी है। आप डायरेक्ट इस फॉर्मूले में n की जगह 20 पुट कर दो यहाँ पे, लेकिन मैं प्रेफर करता हूँ कि जनरल टर्म आ जाए। इससे फायदा ये होता है कि बस आप कुछ भी पुट करो आपके पास आसानी से आ सकते हैं। तो जनरल टर्म आ गई है ना, अब आप पुट करते रहो 20, n की जगह 20 पुट करोगे तो यहाँ पे 20वीं टर्म आ जाएगी आपके पास। 20 पुट करो, सॉल्व करो, ये हो जाएगा 20 minus 20x plus x। तो सिंप्लीफाई करो, ये हो जाएगा 20 19x। ये इसकी बच्चों 20वीं टर्म है। ऑब्वियसली 20वीं टर्म जो है वो भी x की फॉर्म में ही आएगी। जब शुरू की टर्म x की फॉर्म में तो 20वीं टर्म भी x की फॉर्म में ही आएगी, ठीक है। तो बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, हो जाएगा आप लोगों से भी।
अच्छा 5 पे आ जाओ। हाँ 5 पेपर में आता है, ये लॉन्ग के अंदर मैंने देखा हुआ है, इसको जरा समझ लेना गौर से। लिखा हुआ क्या, फाइंड the 21st term. आपको मालूम क्या करना है, यहाँ पे 21st term मालूम करनी है, A21। और गिवन क्या है, if its sixth term is 11। आपको बोल रहे हैं कि अगर इसकी छठी टर्म जो है वो 11 है, इसको आप कैसे लिखोगे, A6 is equal to 11, जो छठी टर्म जो है वो 11 है। और क्या लिखा हुआ है, जो इसकी 15th term है वो 47 है, मतलब इसकी जो 15वीं टर्म है वो क्या है, 47। ये दो आपको डाटा गिवन है और आपको इसकी मदद से क्या निकालना है, इसकी 21 टर्म निकालना। आप 21st term कैसे निकालोगे उस पर आ जाओ। देखो 21st term निकालने के लिए मेन चीज आपको क्या पता होनी चाहिए, इस एपी का फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस। अगर आपको ए और डी पता चल जाए तो आप आसानी से निकाल सकते हो, फिर तो कोई मसला नहीं है। तो ये ए और डी कैसे निकालोगे, सबसे पहले जनरल टर्म का फॉर्मूला लेट कर लो। ये जनरल टर्म का फॉर्मूला है, ठीक है। अब जो डाटा गिवन है ना उसके मुताबिक वैल्यूज पुट करो। सवाल में आपको पता है कि जो छठी टर्म है, आप जरा छठी टर्म निकाल लो, यहाँ पे एन की जगह 6 पुट करो, एन की जगह 6 पुट करो तो 6 माइनस 1 क्या हो जाएगा, 5 हो जाएगा। तो अगर आपको छठी टर्म निकालनी है तो जनरल टर्म के अंदर आप 6 पुट कर दो। सवाल में गिवन है छठी टर्म है वो किसके बराबर है, 11 के बराबर है। तो A6 की जगह आप क्या पुट कर दो, यहाँ पे 11 पुट कर दो। ये आपके पास एक इक्वेशन आ गई है, इसको आप 1 बोल दो। अब दूसरी इक्वेशन कैसे निकालोगे, सवाल इसको मैं फॉर एग्जांपल ए का नाम दे देता हूँ। तो अब सवाल में बोला था 15वीं टर्म, तो आप क्या करो, जैसे आपने इक्वेशन नंबर ए में 6 पुट किया था तो ये वाली चीज आ गई थी। अब आप इक्वेशन नंबर ए में क्या पुट करो, 15 पुट कर दो। तो यहाँ पे 15 पुट करोगे तो 15 माइनस 1 14। और सवाल बोला था जो 15वीं टर्म है वो किसके बराबर है, 47, तो A15 की जगह 47 आ जाएगी। ये आपको मिल गई दूसरी इक्वेशन। क्योंकि देखो दो अननोन थे ना, एक ए था और एक डी था। याद रखो जब भी दो अननोन होंगे तो उसका मतलब आपको दो इक्वेशन चाहिए, तब आप उन दो इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व करके उन दोनों अननोन्स की वैल्यू निकालोगे। तो बस अब आपको 1 और 2 को सॉल्व करना है। बता देता हूं मैं किसी तरीके से सॉल्व करोगे, सिंपल सब्ट्रैक्ट करवा दो यहाँ पे, इक्वेशन 1 माइनस इक्वेशन 2। लिखने का तरीका डिफरेंट कर लेते हैं। इक्वेशन 1 को आप लिखो a plus 5d is equal to 11 और इक्वेशन नंबर 2 को आप लिखो a plus 14d is equal to 47। क्या करना है आपने, सब्ट्रैक्ट करना है तो साइन चेंज हो जाएंगे, a तो कैंसिल हो जाएगा, 5 माइनस 14 ये होगा -9, 11 माइनस 47 ये हो जाएगा -36, माइनस से माइनस कैंसिल, 9 1 ज़ा 9, 9 4 ज़ा 36, तो यहाँ पे d की वैल्यू आपकी 4 आ जाएगी।
जैसे डी की वैल्यू आ जाए, अब ए निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, आसानी से आप निकाल सकते हो। आप डी की वैल्यू पुट कर दो या तो इक्वेशन नंबर 1 में या पुट कर दो इक्वेशन नंबर 2 में। तो फॉर एग्जाम्पल मैं इक्वेशन नंबर 1 में यहाँ पे डी की वैल्यू पुट करता हूँ और यहाँ से ए आ जाएगा। तो इक्वेशन 1 इंप्लाइज that D की जगह पुट कर दो 4, 7 equal to a plus 5d, D की जगह मैंने 4 पुट कर दिया, ये हो जाएगा 20, उधर जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो 11 माइनस 20 जो के बराबर है -9 के। ये आपको मिल गई फर्स्ट टर्म। फर्स्ट टर्म आपको मिल गई है, फोर्थ टर्म आपको मिल गई है। इसका मतलब अब वक्त आ गया कि आप फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस मिल गया, अब आप 21 टर्म निकाल सकते हो। कैसे? नाउ आप दोबारा पुट करो n की जगह पे 21, किसमें, इक्वेशन नंबर ए में पुट कर, या पहले एक काम करो इक्वेशन नंबर ए में आप ए और डी की वैल्यू पुट करो। ये इक्वेशन नंबर ए है, इसमें आप पुट कर दो ए और डी की वैल्यू। तो ए यहाँ पे है -9 n minus 1 d, d यहाँ पे क्या है 4 के बराबर। अब आपको कौन सी टर्म निकालनी थी, 21वीं टर्म निकालनी है, तो आप n की जगह 21 पुट कर दो। ठीक है, तो ये हो जाएगा -9 प्लस 20 मल्टीप्लाई 4, 20 मल्टीप्लाई 4 80 होगा, 80 में से -9 करो तो 71। तो जो इसकी 21वीं टर्म होगी वो क्या हो जाएगी, 71 हो जाएगी। ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। तो जहन में रखो, ये सवाल काफी मशहूर था, पुरानी बुक्स में भी होता था ये। मेन चीज क्या है, आपको ए और डी पता होना चाहिए। अगर वो पता है तो आप उससे कोई भी टर्म, जैसे 21वीं उन्होंने बोली आप कोई भी निकाल सकते हो, तभी मैंने यहाँ पे जनरल टर्म निकाली ना, ए और डी की। जैसी आपने वैल्यू मालूम कर ली, आप इसको ए में पुट कर दो। अब इसमें आप एन की जगह कुछ भी पुट करोगे आपके पास वो वाली टर्म आ जाएगी। तो मुझे 21 निकालनी थी, मैंने 21 पुट कर दिया। मैं बता रहा हूँ ये चैप्टर इतने मुश्किल नहीं है, लेकिन इसमें सवाल बहुत ज्यादा है, कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा है। अभी आप एपी पढ़ रहे हो, नेक्स्ट एक्सरसाइज में अरिथमेटिक सीरीज पढ़ोगे, फिर अरिथमेटिक मीन पढ़ोगे। टॉपिक बहुत ईजी है लेकिन लेंथी बहुत है चैप्टर ये। तो प्रैक्टिस अगर करोगे तो ये चैप्टर बहुत हलवा लगेगा, ये शॉर्ट में भी आएगा, ये लॉन्ग में भी आएगा, एमसीक्यूज में भी आएगा। इंपॉर्टेंस काफी है इसकी, तो प्रैक्टिस करते जाओ ताकि हर चीज आपके हलवा लगेगा। फिर ट्रिग्नोमेट्री देखो कितनी मुश्किल थी आपकी, चैप्टर नंबर 12 जो आपने सॉल्व किया था, पता नहीं क्या क्या कॉन्सेप्ट थे उसके अंदर, उसके कंपैरिजन में क्या है ये, कुछ भी नहीं है। बस ये कि अगर प्रैक्टिस छोड़ दोगे तो इतना ज्यादा जब पढ़ोगे ना, हर दफा फॉर्मूला आएगा एक, आप कहोगे पता नहीं क्या करें यार इसके साथ। क्वेश्चन नंबर 6 के 3 पार्ट हैं लेकिन सब सेम ही है, कोई फर्क नहीं है, आंसर में भी कोई फर्क नहीं आ रहा, सेम ही कॉन्सेप्ट है। एक कंफ्यूजन हो सकती है लेकिन उन्होंने दी भी नहीं है, मैं आप लोगों को अलग से बता दूंगा। तो कोई भी एक पार्ट पिक कर लेता हूँ। आप पार्ट नंबर सी जो है वो थोड़ा बड़ा लग रहा है, उसको पिक कर लेते हैं। -2 4 10 और 148। अब क्या मतलब क्या है लिखा हुआ है, ये सवाल कॉमन है, ये आपको बाकी सीक्वेंस में भी मिलेगा, अरिथमेटिक ज्योमेट्रिक में ही मिलता है। लिखा हुआ है which term of the sequence. तो सिंपल आपसे सवाल पूछा जा रहा है कि सीक्वेंस चल रही है ना, आपसे पूछ रहे हैं कि बताओ इस सीक्वेंस के अंदर ये जो 148 टर्म है इसका नंबर क्या है। सिंपल अगर आपसे बोले इस सीक्वेंस में जो 10 है कौन सी टर्म है, आप बोलोगे तीसरी टर्म है, 10 जो है वो तीसरी टर्म है। 4 कौन सी टर्म है, आप बोलोगे दूसरी टर्म है। इसी तरह वो कह रहे हैं यार इस सीक्वेंस में जब आप आगे इस सीक्वेंस को बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ तो आपको 148 मिलेगा। आपसे पूछेगा ये 148 कौन सी टर्म है, 20वीं टर्म है, 30वीं टर्म है, 50 टर्म है, कौन सी टर्म है ये आपको मालूम करना है। मतलब यहाँ पे आपको n की वैल्यू मालूम करनी है कि मैं जनरल टर्म के अंदर ऐसा n क्या पुट करूं कि मेरा आंसर 148 आए। तो सिंपल लैंग्वेज में इस तरह समझ लो कि यहाँ पे आपको जनरल टर्म दी गई है, ये जनरल टर्म है आपकी 148, आपको मालूम करना है कि इसका नंबर क्या है। तो डाटा जब आप बनाओगे ना इसको इस तरह लिखोगे आप। अब सवाल में उन्होंने एपी बोला हुआ है ना, पेपर में लिखा हुआ which term of the, इसमें नहीं बोला हुआ, तो अगेन यार वो बेसिक सा काम कर लेना जो मैंने हर दफा आप लोगों को बताया कि डिफरेंस निकाल के देख लेना। शुरू के दो के दरमियान डिफरेंस 6 आ रहा है, इसी तरह ये डिफरेंस बराबर होगा 10 और 4 के दरमियान। तो मैंने एक साथ ही लिख दिया कि शुरू इन दो का डिफरेंस और इन दो का डिफरेंस बराबर है, मतलब 6 के बराबर है। इसका मतलब ये सीक्वेंस क्या है, एपी है। तो पेपर में ये वाला पहले काम कर लेना, क्योंकि इस किस्म का सवाल आपको ज्योमेट्रिक के अंदर भी मिलता है। तो पहले चेक कर लेना एपी है या जीपी है। चेक हो गया। अब जरा देखो ए क्या है, यहाँ पे पहली टर्म -2 है, कॉमन डिफरेंस यहाँ पे 6 के बराबर है, और ये बच्चों आपको उन्होंने जनरल टर्म दी हुई है, एन लिखोगे। आपको वो ऐसा एन निकालना है कि जो मैं यहाँ पे पुट करूं, मतलब और मेरे पास आंसर क्या आ जाए 148 है। तो यहाँ पे असल में आपको एन निकालना है, मैं लिख दूंगा एन यहाँ पे अननोन है। जो भी आपको टर्म दी जाती है उसको आप एन से, अच्छा कितने सवालों में ऐसा भी होगा, 4.1 में तो मुझे नजर नहीं आया, सॉरी 4.2 में, लेकिन पुरानी बुक में होता था कि आपको बोलते थे कि 148 जो है वो इसकी लास्ट टर्म है। अगर लास्ट टर्म की वर्डिंग भी यूज की जाए ना तो समझ जाओ इसको भी आप जनरल टर्म ही लोगे, एन ही लोगे। आपको लास्ट टर्म बोल दें या आपको बोलें कि जो nth term है वो 148 है, या बोलें कि जनरल टर्म 148 है, या सिंपल सीक्वेंस के एंड पे लिख दें 148, इन सब सिचुएशन में आपने इसको एन लेना है। तो निकालना क्या होगा, आपको वो एन निकालना है कि जो मैं यहाँ पे पुट करूं और मुझे आंसर क्या मिले, 148 मिले। तो वो एन कैसे निकालेंगे जरा उस पर आ जाओ। आप यहाँ पे पहले जनरल टर्म का फॉर्मूला कंसीडर करो, क्योंकि ये एपी है, एपी के जनरल टर्म का फॉर्मूला ये है। अब जरा वैल्यूज पुट करो। एन आपको सवाल में गिवन है 148, फर्स्ट टर्म गिवन है -2 और कॉमन डिफरेंस गिवन है 6। -2 के इधर ले आओ, पॉजिटिव हो जाएगा 150। 6 को एन से मल्टीप्लाई करो 6n, 6 को -1 से करो -6, 6 को ले, ये -6 को ले आओ, पॉजिटिव हो जाएगा 156 हो जाएगा। यहां से एन की वैल्यू निकालो 156 डिवाइडेड बाय 6, तो सॉल्व करो कितने टाइम जाएगा, 6, तो यहाँ पे n की वैल्यू 26 आ जाएगी। इसका मतलब क्या है, ये जो 148 है ना, ये सीक्वेंस की 26वीं टर्म है। अगर आप इस सीक्वेंस को बढ़ाते जाओ तो 26 टर्म जो होगी ना, 26वीं टर्म जो होगी, 26th term जो होगी वो क्या होगी यहाँ पे 148। अच्छा, बाकी सवालों को भी आपने ऐसे सॉल्व करना है, कोई इसमें कोई नई चीज नहीं है। बस एक चीज मैं बता दूं कि पुरानी बुक में ऐसे सवाल होते थे कि जिसमें जब आप सॉल्व करते थे ना इसी तरीके से, तो n आपका यहाँ पे फ्रैक्शन में आता था। Fraction in the simple language के n integer नहीं होता, सॉरी n natural नहीं होता था। मैंने आपको बोला कि आप लोगों के लेवल पे n natural होता है, पहली टर्म दूसरी 1 से स्टार्ट होता है ना, n की वैल्यू 1 2 3 4 इस तरह जा रही होती है। तो पुरानी बुक में ऐसे सवाल थे जिसमें जब आप n की वैल्यू निकालते थे ना तो वो नेचुरल नहीं आती थी। फॉर एग्जाम्पल नेगेटिव आ रही है -2, या -2 इसकी केस में आती नहीं थी, ज्यादातर फ्रैक्शन आती थी। फ्रैक्शन मतलब 1/2 आ रही है n की वैल्यू, या 15/3 आ रही है, सॉरी 15/3 नहीं 15/4 आ रहा है। कहने का मतलब n की वैल्यू फ्रैक्शन आ रही है। तो उसमें फिर क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आंसर निकालूं और मेरे पास n की वैल्यू आ रही है 15/4, 15/4 जब आप कैलकुलेटर से निकालोगे तो 3.75 आएगा। ये कौन सी वैल्यू होती है n की? n की तो नेचुरल वैल्यू होती है, पॉइंट में तो नहीं होती। तो इसका मतलब, इसका क्या मतलब बनेगा फिर? इसका मतलब ये बनेगा कि जो भी सवाल में उन्होंने टर्म दी हुई है ना, वो सीक्वेंस के अंदर है ही नहीं। अगर वो सीक्वेंस के अंदर होती तो उसका कुछ ना कुछ नंबर होता है ना, वो नंबर आपको मिल जाता। नंबर अगर उसका नहीं आ रहा, इसका मतलब वो इसके अंदर मौजूद ही नहीं है। इसको आप इस तरह समझो कि फॉर एग्जाम्पल एक सीक्वेंस हम बनाते हैं ये वाली, आपको पता है जो इसकी पांचवी टर्म है वो 14 है, ठीक है। लेकिन फॉर एग्जाम्पल मैं बोलता हूँ कि यार हमें ये वाली टर्म नहीं पता, मैं आपको बोलता हूँ, या एक फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे देता हूँ 22, बोलता हूँ कि यार सीक्वेंस है, मुझे बताओ जो इस सीक्वेंस में जो 22 टर्म जो है उसका नंबर क्या है। किस तरह मालूम करोगे? आप कहोगे जनरल टर्म है, n -1, common difference यहाँ पे क्या है 3 आ रहा है, सॉल्व करो, ये हो जाएगा 23n - 3, उधर ले जाओ ये 23 हो जाएगा जाके। अब जब आप n की वैल्यू निकालो, n की वैल्यू आएगी 23/3, 23/3 को जब आप कैलकुलेटर में सॉल्व करोगे तो 7.66 आ रहा होगा। इसका मतलब ये कि 22 सीक्वेंस में आते ही नहीं है, स्पेंड करके देख लो। इसके बाद क्या होगा 11, इसके बाद होगा 14, फिर होगा 17, फिर होगा 20 और फिर होगा 23। 22 तो सीक्वेंस में आता ही नहीं है। तो अगर आपको n की ऐसी वैल्यू मिल रही है ना तो समझ जाना कि वो टर्म सीक्वेंस के अंदर है ही नहीं। तो आप लिख देना कि जो इसको जब सवाल आते हैं ना तो इस तरह पूछते हैं कि is 148 term of this sequence. आपसे पूछेंगे क्या 148 इस सीक्वेंस की टर्म है, तो आप इसको सॉल्व करोगे, n की वैल्यू निकालोगे। अगर n की वैल्यू कोई नेचुरल आ रही होगी तो आप बोलोगे हाँ यार ये इस सीक्वेंस की टर्म है और फॉर एग्जाम्पल 20 टर्म है इस सीक्वेंस की। और अगर n की वैल्यू फ्रैक्शन आ रही है तो आप कहोगे यार ये जो 148 है ना ये इस सीक्वेंस की टर्म नहीं है।
हाँ ये ठीक है। आप लोगों की बुक में तीनों जो ए बी सी है ना, उसमें एन की वैल्यू नेचुरली आ रही है, तो आप लोगों को तो कंफ्यूजन नहीं है, लेकिन मैंने बता दिया बिलफर्ज अगर पेपर में सवाल चेंज हो गया और फ्रैक्शन में आ गया तो घबराना नहीं, कॉन्सेप्ट जहन में होगा तो आसानी से सॉल्व कर लोगे। अब एक आखिरी सवाल सॉल्व करते हैं, फिर आप लोगों की छुट्टी है। वो सवाल बहुत ही ईजी है, क्वेश्चन नंबर 7 है, बहुत ही बच्चों वाला सवाल है। ये तो खैर आएगा नहीं पेपर में, अगर आएगा भी तो खैर एमसीक्यूज में पूछ लेंगे, अगर पेपर में आ गया तो फिर तो आप लोगों की चांदी हो जाएगी। लिखा हुआ है इसकी nth term आपको निकालनी है, और सीक्वेंस क्या गिवन है, 6/7 का स्क्वायर, 11/7 का स्क्वायर, 16/7 का स्क्वायर। इस सीक्वेंस की आपको जनरल टर्म निकालनी है। कैसे निकालोगे भाई? सबसे पहले तो आइडेंटिफाई करो भाई ये एपी है, जीपी है, क्या है। मैं रिकमेंड करूंगा कि नॉर्मल जिस तरीके से आप डिफरेंस निकालते हो वैसे नहीं निकालना, क्योंकि ये उस तरीके से एपी नहीं है। अगर आप इस सीक्वेंस को बोलो ये अरिथमेटिक नहीं है, ना ही ज्योमेट्रिक है, ये एक रैंडम सीक्वेंस है जिसके अंदर एक पैटर्न आपको नजर आ रहा है। वो पैटर्न मैं बताता हूँ थोड़ी देर। एटलीस्ट अरिथमेटिक नहीं है ये। क्यों? अगर आप इसको ओपन करो ना और डिफरेंस निकालने की कोशिश करो तो डिफरेंस सेम नहीं आएगा। फॉर एग्जाम्पल 6 का स्क्वायर 36, 7 का स्क्वायर 49, तो पहली टर्म है 36/49, दूसरी टर्म है 121/49, तीसरी टर्म है 256/49। असल में ये टर्म मौजूद है। आप जरा डिफरेंस निकाल के देख लो, 121/49 माइनस 36/49, ये डिफरेंस जब आप निकालोगे तो आपके पास आंसर आ रहा होगा 5/49। सही है। अब आप इन दो के दरमियान डिफरेंस निकालो, 256/49 माइनस 121/49। जब इनके दरमियान आप डिफरेंस निकालोगे तो ऑब्जर्व करोगे यहाँ पे आंसर आ रहा होगा 135/49। डिफरेंस तो सेम ही नहीं है। अब क्या किया जाए, क्योंकि एपी नहीं है ना, एपी होती तो डिफरेंस सेम होता, ये एपी नहीं है। इसके जनरल टर्म हमने असल में निकालनी है। अब जनरल टर्म कैसे निकालेंगे? आप यहाँ पे बस पैटर्न देखो, पैटर्न क्या है उसके मुताबिक जनरल टर्म यहाँ पे निकाल लो। तो अगर आप यहाँ पे देखो हर टर्म का डिनोमिनेटर 7 है, इसके डिनोमिनेटर में भी 7 है, इसके में भी 7 है, इसके में भी 7 है, तो जनरल टर्म होगी उसका डिनोमिनेटर भी 7 होगा। पहली चीज, पहला क्लू मिल गया आपको। आप कोई मूवीज देखो ना या क्राइम पेट्रोल देखो, सीआईडी देखो, तो क्लू ढूंढ रहे होते हैं ना, तो पहला क्लू आपको मिल गया कि हर टर्म के नीचे 7 आ रहा है, तो जो जनरल टर्म होगी उसके नीचे भी 7 होगा। इसी तरह हर टर्म के ऊपर स्क्वायर है, तो जनरल टर्म होगी उसके ऊपर भी स्क्वायर होगा। ये पैटर्न आपको नजर आ रहा है। यहाँ न्यूमरेटर की बात करें अगर, तो न्यूमरेटर में लिखा हुआ है 6, 11, 16, ये एपी है। तो आप लोगों को समझ आएगी 4.2 में सवाल क्यों दिया हुआ है। जो इसका न्यूमरेटर है ना खाली, वो अरिथमेटिक के अंदर, उसका जनरल टर्म का फॉर्मूला निकालो। कैसे? आप इसका कंसीडर करो न्यूमरेटर, कंसीडर कर रहे हैं हम न्यूमरेटर को। न्यूमरेटर पहली दफा आ रहा है 6, फिर आ रहा है 11, फिर आ रहा है 16। तो सवाल ये कि nth term क्या होगी इसकी, nth term में न्यूमरेटर क्या होगा? एपी बन रही है तो जनरल टर्म निकाल लो, आपको पता चल जाएगा। तो जनरल टर्म या nth term आप कैसे निकालोगे? सिंपल, ए यहाँ पे 6 के बराबर है, कॉमन डिफरेंस यहाँ पे 5 के बराबर है। जनरल टर्म का फॉर्मूला होता है a plus n minus 1d। A यहाँ पे 6, d यहाँ पे 5, 6 प्लस 5n minus 5, मजीद सॉल्व करो तो 5n plus 1। ये इसके जनरल टर्म का फॉर्मूला आ गया, ठीक है। जैसे जनरल टर्म का फॉर्मूला आ गया न्यूमरेटर का, अब आप ओवरऑल पूरी सीक्वेंस के जनरल टर्म का फॉर्मूला लिख सकते हो। कैसे? हेंस जो जनरल टर्म है इस सीक्वेंस की वो क्या होगी, इस सीक्वेंस की जनरल टर्म की बात कर रहा हूं, वो होगी सबसे पहले भाई डिनोमिनेटर 7 है, स्क्वायर है, ये तो मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि ये तो कॉमन चीज है। असल था न्यूमरेटर, न्यूमरेटर में भी आपने निकाल लिया 5n plus 1, ये कहलाएगी general term of this sequence. अब इसको आप चेक करके भी देख लो, ये वर्क भी कर रही है चीज। कैसे? आप n की वैल्यू यहाँ पे 1 पुट करो, ये हो जाएगा 5 प्लस 1 6, 6 अपॉन 7 का होल स्क्वायर, तो पहली टर्म आपको मिल गई। आप n की जगह यहाँ पे 3 पुट करो, 3 को 5 से मल्टीप्लाई करो 15, 15 प्लस 1 क्या होता है 16, तीसरी टर्म आपको मिल गई। तो that's why ये चीज वर्क भी कर रही है। जब आपने जनरल टर्म निकाला, आप उनमें n की वैल्यूज पुट करो, आप ऑब्जर्व करो, आपको एग्जैक्ट यही सीक्वेंस की टर्म मिलती जा रही है। इस तरीके से आप इसकी जनरल टर्म निकालेंगे, सही है। बाकी क्वेश्चन नंबर 11, 12, 13 ये दिखने में बड़े हैं, बहुत ही बच्चों वाले सवाल हैं, छोटे छोटे से हैं बिल्कुल। मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूँ 11, 12 का, 13 चलो मैं कल खुद करवा दूंगा। 11 में लिखा हुआ है an object falling from rest falls metre during the first second. एक ऑब्जेक्ट जो है वो रेस्ट से गिरा है, 12 मीटर वो फॉल हुआ है पहले सेकंड के अंदर, मतलब आपने उसको छोड़ दिया, अब एक सेकंड के अंदर उसने 12 मीटर ट्रेवल किया। 24 metre during the next second, दूसरा जो सेकंड होगा उसके अंदर उसने 24 ट्रेवल किया, एक्सेलरेशन बढ़ रही है ना उसकी, तो ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। तीसरे में क्या लिखा हुआ है, 36 मीटर ट्रेवल करेगा थर्ड सेकंड के अंदर, and so on. How much will it fall during the 8 second. बहुत इजी सवाल है ये, सिंपल एक एपी बन रही है यहाँ पे। पहले सेकंड 12 मीटर ट्रेवल किया, आप इसकी एपी बना देना एक, ठीक है। एपी कैसे बनेगी? पहले सेकंड में 12 मीटर इसने ट्रेवल किया, दूसरे सेकंड में 24 मीटर, तीसरे सेकंड में 36 मीटर। इसका डाटा बनाना कोई मुश्किल बात नहीं है, सिंपल लिख देना कि in first second 12 metre distance, in second second 24, third second 36। तो अगर आप देखो ये अरिथमेटिक ये बन रही है 12, 24, 36, तो ये तीसरे सेकंड में उसने 36 ट्रेवल किया। अब उन्होंने पूछा था कि बताओ 8 सेकंड में उसने कितना किया होगा, तो एन यहाँ पे 8 के बराबर है। आठवीं टर्म आपसे असल में पूछना चाह रहे हैं, ये 3 टर्म गिवन है ना आपसे, वो आठवीं टर्म पूछना चाह रहे हैं कि आठवीं टर्म में मतलब आठवें सेकंड के अंदर उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है। निकालने का सिंपल तरीका क्या होगा, ये है आपकी बच्चों फर्स्ट टर्म, कॉमन डिफरेंस यहाँ पे 12 है, जनरल टर्म कैसे निकालोगे? 12 प्लस n minus 1 d। आपको कौन सा निकालना था? आपको आठवीं टर्म निकालनी थी क्या, आठवें सेकंड में। तो आप यहाँ पे पहले जनरल टर्म निकाल लो, 12 प्लस 12n minus 12, तो इसे कैंसिल हो जाएगा सिंपल। तो जनरल टर्म इसकी 12n आ रही है। अब आपको आठवें सेकंड की निकालनी थी ना, n की जगह यहाँ पे 8 पुट कर देना, 12 8 96, सवाल आपका कंप्लीट। तो ये सेंस भी बना रहा है। इसके चौथे सेकंड में 48 होगा, फिर 60 होगा, फिर 72, फिर 84 और फिर 90। तो इसका मतलब आठवें सेकंड में कितना डिस्टेंस ट्रेवल होगा? 96 मीटर डिस्टेंस ट्रेवल होगा। ठीक है, यही सवाल उन्होंने अगला भी दिया, बस सिचुएशन को थोड़ा चेंज कर दिया है, बाकी तो एग्जैक्ट वही सवाल है कि एक बंदे ने डिपॉजिट करवाया है महीने में 13,000 रुपए, दूसरे महीने में 14,500, महीने में 16,000। अगर आप देखो कॉमन डिफरेंस यहाँ पे क्या है, 1,500 का। दफा उसने करवाया है 13,000, दूसरी टर्म है मतलब दूसरे महीने उसने डिपॉजिट करवाया है 14,500, दूसरे महीने उसने डिपॉजिट करवाया है 16,000, और ये पैटर्न चलता जा रहा है। आपसे पूछ रहे हैं कि बताओ find how much he has to deposit in the bank at the end of year. वो कह रहे हैं कि साल के एंड में, मतलब 12वें महीने में, साल का एंड 12 महीने पे ही होता है ना, जो 12वां महीना उसमें उसको कितने डिपॉजिट करवाने पड़ेंगे। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है भाई, पहले महीने में 13,000, मतलब जो फर्स्ट टर्म है वो यहाँ पे 13,000 है। कॉमन डिफरेंस यहाँ पे देख लो 1,500 का है, 13,000 के अंदर 1,500 ऐड करो तो 14,500 आ जाएगा, इसके अंदर 1,500 ऐड करो 16,000 आ जाएगा। इस तरह भी निकाल सकते हो और सब्ट्रैक्ट करके भी निकाल सकते हो ना। ये चीज माइनस 13,000 तो 1,500 आ जाएगा, इसी तरह 16,000 माइनस 14,500 1,500 आ जाएगा। तो आप चेक भी कर सकते हो कि ये अरिथमेटिक है सिंपल, जिसमें फर्स्ट टर्म 13,000 है और कॉमन डिफरेंस यहाँ पे 1,500 है। और आपको यहाँ पे बोला जा रहा है कि इसकी 12वीं टर्म निकालो, मतलब 12वें महीने में उसने क्या डिपॉजिट करवाना होगा। तो अगेन डाटा बनाना से कोई बड़ी बात नहीं, आप सिंपल लैंग्वेज में ही लिखोगे भाई कि फर्स्ट मंथ में डिपॉजिट हुआ है 13,000, सेकंड में, थर्ड में ये लिख देना। उसके बाद बोलना कि हैंस सीक्वेंस, सीक्वेंस क्या बन रही है, पूरी सीक्वेंस की फॉर्म में लिख देना इस तरीके से। फिर डिफरेंस निकाल के चेक करके दिखा देना उनको कि ये एपी है, जैसे मैं यहाँ पे चेक करके आपको दिखाता हूँ। जब चेक करके दिखा दो, अब जरा प्रोसीजर पे आ जाओ। प्रोसीजर क्या है, ए डी की वैल्यू लिखो, जनरल टर्म निकालो, जैसी जनरल टर्म आ जाए उसमें एन की जगह पे 12 पुट कर देना, तो आपको पता चल जाएगा 12वें महीने में क्या डिपॉजिट करवाना होगा उसको। अच्छा बच्चों, 4.2 हम कर रहे थे। 4.2 जो है वो अरिथमेटिक सीक्वेंस से रिलेटेड है, और अरिथमेटिक सीक्वेंस कल हमने पढ़ ली थी। कैसी सीक्वेंस होती है जिसमें आप एक नंबर ऐड करते जाते हो और आपके पास टर्म्स आती जाती हैं। तो हमने कर लिया था क्वेश्चन नंबर 7 तक, और क्वेश्चन नंबर 11 12 मैंने आपको समझा दिए थे। डाटा किस तरीके से बनाओगे वो मैं क्वेश्चन नंबर 13 करवा दूंगा तो आपको आइडिया हो जाएगा। बाकी बुक की एग्जाम्पल नंबर 6 भी है, पेज नंबर 131 पे, उस पर भी इसी किस्म का सवाल है, तो उसको भी देख लेना, वहां पे भी उन्होंने इसी तरीके से किया हुआ है। तो बहरहाल 13 हमने करना है, और हमारा जो 8 9 ये 3 क्वेश्चन रह गए, 8 9 10।
अच्छा, सबसे पहले तो 8 पे आ जाओ, बाकी क्वेश्चन तो बहुत ईजी है, थोड़ा बहुत अगर लगेगा तो वो क्वेश्चन नंबर 8 है, बाकी तो बहुत हलवा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 8 में आपको गिवन क्या है। अच्छा बच्चों, क्वेश्चन नंबर 8 में लिखा हुआ है if A B C are lth, mth and nth term of an AP। देखो इसको थोड़ा समझो, ये lth mth ये जनरलाइज लैंग्वेज होती है। अगर मैं आपको बोलूं कि यार फॉर एग्जांपल ए जो है वो फोर्थ टर्म है, इसी तरह बी जो है वो फिफ्थ टर्म है फॉर एग्जांपल, और सी जो है वो फॉर एग्जांपल सेवेंथ टर्म है। तो इसको उन्होंने जनरलाइज बोला हुआ है कि ए जो है वो lth, B जो है वो mth और सी जो है वो nth term है। अब L M N की क्या वैल्यू होगी आपको इससे कोई गर्ज नहीं है। मे बी एल जो है वो फिफ्थ टर्म हो, 10th term हो, आपको इससे कोई गर्ज नहीं है। आपको जनरलाइज लैंग्वेज में उन्होंने बस बताया हुआ है कि lth term जो है वो ए है और बाकी सब आपको बताया है। अब इसको नोटेशन में कैसे कन्वर्ट करोगे, इस चीज का मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो फोर्थ टर्म है ना वो किसके बराबर है, ए के बराबर है। जो मैं जिस लैंग्वेज में बता रहा हूँ आपको कि जो फोर्थ टर्म है वो ए के बराबर है, आप इसको लिखोगे कैसे, A4 ए के बराबर है। इसी तरह इसको कैसे लिखोगे, A5 B के बराबर है। मतलब जो फिफ्थ टर्म है वो क्या है, बी के बराबर है। इसी तरीके से इसको कैसे लिखोगे, जो सेवेंथ टर्म है वो किसके बराबर है, सी के बराबर है। तो ये इसका मतलब होता है। तो एग्जैक्ट जो बुक ने वर्डिंग यूज की हुई है उसी के मुताबिक हम लिखते हैं कि बुक ने क्या बोला हुआ है कि ए जो है वो lth term है, बी जो है वो mth है और सी जो है वो nth है। तो इसको जरा लिखो यहाँ पे कैसे, क्या डाटा हमें गिवन है। गिवन ये है कि जो lth term है वो किसके बराबर है, ए के। जो mth term है वो किसके बराबर है, बी के। और जो nth term है वो किसके बराबर है, सी के। ये डाटा आपको गिवन है। उसके बाद बोला हुआ शो that part number 1 में कुछ उन्होंने बोला हुआ है प्रूफ करने को। पार्ट नंबर 2 तो आप लोग आसानी से कर लोगे, पार्ट नंबर 1 थोड़ा फंसेगा वो मैं बता देता हूँ। और ये गिवन लिखने के बाद आप नीचे लिख दो we have to prove. आपको प्रूफ क्या करना है, we have to prove that के a multiply m minus n plus b multiply n minus l plus c multiply l minus m, ये पूरी चीज जो है जीरो के बराबर है, ये आपको प्रूव करना है। अब इस सवाल को हम करेंगे किस तरह। सबसे पहले कंफ्यूजन मैं यहाँ पे आप लोगों की दूर कर दूं। यहाँ पे जो उन्होंने ए लिखा हुआ है ना, नॉर्मली मैंने आप लोगों को कल भी बताया था कि अगर खाली ए लिखा जाए ना तो उसको फर्स्ट टर्म लिया जाता है, लेकिन यहाँ पे जो इन्होंने ए लिखा हुआ है ना वो फर्स्ट टर्म के मानों में नहीं है, क्योंकि अगर आप इसको फर्स्ट टर्म के हिसाब से कंसीडर करोगे ना तो सवाल प्रूव नहीं होगा आपका। तो यहाँ पे उन्होंने बस कोइंसिडेंस समझ लो कि यार यहाँ पे एक आपके पास ए आ गया, हालांकि अगर थोड़ा डिफरेंट करने के लिए वो उसको PQR भी कह सकते थे कि जो lth term है वो P के बराबर है, जो mth है वो Q है, nth जो है वो R के बराबर है, तो कंफ्यूजन नहीं होती। लेकिन यहाँ पे आप लोग ने कंफ्यूज नहीं होना, मैं बताऊंगा कहाँ पे आप लोग कंफ्यूज हो सकते हो, फिर इसको मजीद डिस्कस करते हैं। पहले जरा देखो स्टार्ट कैसे करने हैं, फिर कंफ्यूजन दूर करते हैं।
जब आप इसका सॉल्यूशन करने लगोगे ना तो डाटा को आपने इस्तेमाल करना है। डाटा अगर आप देखो ये अरिथमेटिक है, अरिथमेटिक में जनरल टर्म का फॉर्मूला आपने पढ़ा है, वही आपने अप्लाई करना है। तो जनरल टर्म का फॉर्मूला क्या होता है, A n is equal to a plus n minus 1 d। ये जनरल टर्म का फॉर्मूला होता है। और अब आपने क्या करना है, जनरल टर्म के फॉर्मूले को इस्तेमाल करके जो गिवन डाटा आपको है ना उसके मुताबिक आपने अप्लाई करना है। कैसे? सवाल में लिखा हुआ है जो एलथ है, मतलब एन की जगह पे क्या पुट किया हुआ है, एल पुट किया हुआ है, तो आप एन की जगह पे एल पुट कर दो। यहाँ पे भी एन की जगह क्या आ जाएगा, एल आ जाएगा। और सवाल में बोला जो एलथ टर्म है वो किसके बराबर है, ए के बराबर है, तो आप यहाँ कर ए एल की जगह पे क्या लिख दोगे, ए लिख दोगे। यहाँ पे कंफ्यूजन बच्चों को आती है, वो कहते हैं सर इस ए और इस ए को कैंसिल करते हैं आपस में, और अगर आपने इस ए और इस ए को कैंसिल कर दिया तो सवाल आपका प्रूव नहीं होगा। तो तभी मैं आपको बता रहा हूँ कि दोनों अलग बात है। असूली तौर पे अगर वो देना भी चाह रहे थे ना, वो इस तरह दे देते हैं, capital A capital B capital C, थोड़ी समझ भी आती। फिर क्या होता है, आप यहाँ पे पुट करते हैं कैपिटल ए और आपको फर्क नजर आता है कि यार दोनों को मैं कैंसिल नहीं कर सकता, दोनों अलग अलग चीजें हैं। लेकिन बुक ने कंफ्यूज करने के लिए ABC दिया हुआ है। तो मैं तभी आपको बता रहा हूँ कि जो बोला हुआ है ना एल एथ टर्म ए के बराबर है, वो ए फर्स्ट टर्म नहीं है भाई। एल की फॉर एग्जाम्पल अगर 4 वैल्यू है तो ये तो फोर्थ टर्म बनेगी। फॉर एग्जाम्पल एल जो है वो 5 के बराबर है तो फिफ्थ टर्म होगी, और ये फिफ्थ टर्म फर्स्ट टर्म के बराबर नहीं है। इस बस ध्यान में रखना, यहाँ पे ए जो है वो फर्स्ट टर्म को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा, आप कैंसिल ना कर देना, बस इस कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखो ताकि कंफ्यूजन ना हो। तो इसको आपने ऐसे ही ट्रीट करना है, इसी को मैं ऐसे रहने दूंगा, मैं मजीद इसको सिंप्लीफाई नहीं कर सकता, ख्याल रखना इस बात का। तो इसको 1 बोल देना। सबसे पहले आपने 1 के अंदर एल पुट किया तो ये आपके पास इक्वेशन आ गई। उसके बाद क्या करो, आप 1 के अंदर क्या पुट करो, एम पुट करो। तो ये एन की जगह पे मैंने क्या पुट कर दिया, एम। यहां भी एन की जगह पे एम आ जाएगा। और सवाल में बोला था जो mth term है वो किसके बराबर है, बी के बराबर है, तो यहाँ पे आप बी पुट कर दोगे। अब आप इस्तेमाल करो तीसरी कंडीशन क्या थी, nth। और nth term में तो एग्जैक्ट आपको यही फॉर्मूला पुट, इसकी जगह एन पुट कर दो, कोई फर्क थोड़ा ना लगेगा आपको, मतलब एन ही आपने पुट करना तो ये एन ही रहेगा, कोई फर्क नहीं होगा, लेकिन फिर भी हम लिख लेते हैं इसको, ठीक है। और nth term किसके बराबर है, सी के बराबर है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सी। इस स्टेज में जब आप लोग पहुंच जाओ तो अब आप देखो कि आपको जो प्रूफ करना है उसमें आपको क्या नजर आ रहा है। अब अगर देखो जो मुझे प्रूफ करना है उसमें आपको m minus N नजर आ रहा है, n minus L है और l minus m है। अब ये आप कैसे लाओगे, आपने ये जो डाटा है उसके मुताबिक बना तो लिए, लेकिन अब इस्तेमाल कैसे करोगे इसको। फॉर एग्जाम्पल ये 1 है, इसको बोल दो ये 2 है, इसको बोल दो ये 3 है। ये कंडीशन इस्तेमाल करके आपने बना तो ली इक्वेशन, लेकिन अब इस्तेमाल कैसे करोगे इसको। आपको सबसे पहले m minus N निकालना है फॉर एग्जाम्पल। अब ये कैसे आएगा, देखो इस इक्वेशन में m है और इस इक्वेशन में n है।
इसमें m है और इसमें n है। अगर मैं इस वाली इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट, मतलब ये वाली इक्वेशन माइनस ये वाली इक्वेशन, तो जब मैं सिंप्लीफाई करूंगा देखना m minus N आ रहा होगा। तो मुझे यहां से पता चला मैंने 2 माइनस 3 करना है। इसी तरीके से यहां पे देखो n minus L लिखा हुआ है, इसके अंदर n है, इसके अंदर l है। यहां से मुझे पता चला मैंने 3 माइनस 1 करना है ताकि मेरे पास n minus L आ जाए। इसी तरह यहां पे लिखा हुआ है l minus M, इसके अंदर l है और इसके अंदर m है। मुझे पता चल गया मैंने 1 को माइनस करना है, 1 माइनस 2, तो मेरे पास l minus M आ गया। अब ये मैंने थ्योरी बताई, जरा करके देखते हैं इसको। सबसे पहले तीन काम करना है ना, 1 को सब्ट्रैक्ट करना है 2 से, फिर 2 को 2 माइनस 3, फिर 3 माइनस 1 करना है। तो तीनों काम एक साथ करते हैं। सबसे पहले आप 1 जो है उसको सब्ट्रैक्ट करवाओ 2, 1 माइनस, अच्छा ये दो वर्डिंग होती है ना, अगर आप इसको अंग्रेजी में लिखोगे तो आप कहोगे subtract equation number 2 from 1, इस तरह हम अगर इंग्लिश में लिखना चाहोगे, या सिंबल्स के फॉर्म में लिख दो तो आपको पता चल जाएगा माइनस साइन किसके साथ आएगा, तो कंफ्यूजन कम हो जाएगी। तो खैर जो इक्वेशन नंबर जिसको मैंने 1 बोला है वो क्या है, ये वाली इक्वेशन आपके सामने है, a is equal to a plus n minus 1d। अच्छा इसको एक काम करो, सिंप्लीफाई कर लो। इस जो l है ना, l को मल्टीप्लाई कर दो d से, इसी तरह -1 को d से मल्टीप्लाई कर दो, तो क्या हो जाएगा, l को d से करोगे ये हो जाएगा ld, और -1 को d से करोगे ये हो जाएगा -d। दूसरी इक्वेशन को लिखते हैं। दूसरी इक्वेशन क्या है, ये वाली, अगेन m को मल्टीप्लाई कर दो आप, तो ये है b is equal to a, m को मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा md minus d। आपने क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, तो साइन चेंज हो जाएंगे, ये भी नेगेटिव, ये नेगेटिव है तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे फर्स्ट टर्म कैंसिल हो जाएगी, क्योंकि a जो है वो यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, a यहाँ पे ये वाला जो a है ये फर्स्ट टर्म को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो दोनों फॉर्मूले में सेम ही है ना, ये वाला a आपस में कैंसिल होगा, इन दोनों को आपस में कैंसिल नहीं करना, मैंने बताया था इनमें फर्क है, ये वाला a आपस में कैंसिल होगा। यहाँ पे क्या आएगा, a minus B, और इस तरफ क्या होगा, देखो माइनस डी प्लस डी, ये भी आपस में कैंसिल हो गए, तो यहाँ पे बचेगा L D minus M D। आप क्या करो, डी कॉमन ले लो, तो ये हो जाएगा एल माइनस एम डी, और यहाँ पे हो जाएगा ए माइनस बी, ठीक है। देखो अगर आप पार्ट नंबर 2 देखो ना, पार्ट नंबर 2 में जब आप प्रूफ करने लगोगे तो पार्ट नंबर 2 में ये पैटर्न आया हुआ है। पार्ट नंबर 2 में क्या है, ए माइनस बी, इसी तरह बी माइनस सी, इसी तरह सी माइनस ए, तो वहां पे आपको ए माइनस बी की वैल्यू निकालनी होगी। तो पार्ट नंबर 2 जब आप सॉल्व करोगे एग्जैक्ट यही काम करना है, और यहाँ पे आपने छोड़ देना है क्योंकि ए माइनस बी की वैल्यू आ गई है ना। पार्ट नंबर 2 में देखो ए माइनस बी आ रहा है, फिर आप किसी और इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करोगे, for example B minus C आएगा, आप वहां तक रुक जाओगे। तो पार्ट नंबर 2 में इसके बाद आप वैल्यूज पुट करोगे जिस सवाल को आपने प्रूव करना है। लेकिन इस पार्ट में आपको वैल्यू निकालनी थी m minus N की या l minus M की, इसकी वैल्यू निकालनी है। तो l minus M की वैल्यू मैं कैसे निकालूंगा, सिंपल d को डिवाइड कर दो, ये हो जाएगा a minus b upon d। ये मैंने l minus M की वैल्यू निकाल ली है, ठीक है, क्योंकि इस सवाल में मुझे l minus M चाहिए था।
इसी तरीके से अब आपने किसको सब्ट्रैक्ट करना है, आपको चाहिए फॉर एग्जाम्पल m और n, m minus n है ना, तो equation number 2 minus equation number 3, equation number 2 minus equation number 3, ठीक है। एग्जैक्ट यही काम करोगे पार्ट 2 के लिए भी। मैं अगर कुछ शॉर्ट तरीका बता देता तो वो शायद पार्ट नंबर 2 में आपका वैलिड ना होता, तो ये इतना लंबा भी नहीं है और दोनों सवालों में सेम ही आपने काम करना है। बस यहाँ पे आपने L minus M की निकाली है, वहां पे आप A minus B तक छोड़ दोगे। खैर, तो पार्ट नंबर 2 क्या है, यहाँ पे अगेन मल्टीप्लाई कर देना आपने, सिंप्लीफाई कर देना उस तरीके से। और 3 में n को मल्टीप्लाई कर दो, n d minus d। अब आपने क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, sign change sign change sign change sign change. तो अब ये कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, यहां से आएगा b minus सी, यहां से आएगा m d minus n d। Again आप d common ले लो तो ये m minus N हो जाएगा, और फिर अगर आपने m minus N की वैल्यू निकालनी है ना तो m minus N हो जाएगा b minus c upon d। Again जब आप पार्ट नंबर 2 सॉल्व करोगे तो आपको b minus सी की वैल्यू चाहिए होगी, तो आप यहीं तक रहने दोगे, ये वाला स्टेप नहीं करोगे। और अब आखिरी चीज है वो है कि आपको चाहिए n minus L, और n minus L कैसे आएगा, equation number 3 minus equation number 1, तो equation number 3 minus equation number 1। तो इक्वेशन नंबर 3 को लिख लेते हैं और equation number 1, a is equal to a plus L d minus d। Again subtract करो, सबके साइन चेंज हो जाएंगे, ये वाला कैंसिल, ये वाला कैंसिल, ये हो जाएगा c minus ए, यहाँ पे आएगा n d minus L d, दोबारा आप d common लोगे हो जाएगा n minus L, और फिर n minus L की वैल्यू निकालोगे तो आ जाएगा c minus 1, c minus a upon d। ये आपके पास n minus L आ गया। जब आप इस स्टेज पे पहुंचोगे तो अब पार्ट नंबर 1 पार्ट नंबर 2 आप दोनों एक साथ कर सकते हो। मैं फिलहाल पार्ट 1 करवा रहा हूँ, पार्ट नंबर 2 आप लोग कर लेना। कि जो चीज आपको प्रूफ करनी है ना, इसकी आप लेफ्ट हैंड साइड पिक करोगे, ये पूरी लेफ्ट हैंड साइड है, और यहाँ पे वैल्यूज पुट कर दोगे। आप ऑब्जर्व करोगे पूरी लेफ्ट हैंड साइड क्या हो जाएगी, राइट हैंड साइड मतलब 0 के बराबर हो जाएगी। तो उस स्टेप के बाद आपने लिखना है कि लेफ्ट हैंड साइड हमने पिक कर ली। इस लेफ्ट हैंड साइड को दोबारा आप इधर कॉपी कर देना, मैं नहीं कहना चाह रहा टाइम जाया होगा, पूरा कॉपी करना, फिर नेक्स्ट स्टेप में वही काम करना जो मैं अभी करने लगा हूँ। क्या वैल्यूज पुट कर दो, m minus N की वैल्यू क्या है, b minus c upon d। अच्छा, n minus L की वैल्यू है c minus a upon d, और l minus m की वैल्यू है a minus b upon d। अब आप सॉल्व करो अब इनको अगर आपने सिंप्लीफाई करना है ना तो एलसीएम ब्रेक कर दो सबके। जैसे ये हो जाएगा बी अपॉन डी, ये हो जाएगा माइनस सी अपॉन डी। इसको मल्टीप्लाई करो ए से तो सिंपल हो जाएगा ए बी अपॉन डी, और ए को माइनस सी से करो minus A C upon D. तो ये आपने एलसीएम भी ब्रेक किया इन दोनों का और ए को मल्टीप्लाई भी कर दिया दोनों। सेम काम यहाँ पे करो, ये होगा सी अपॉन डी, बी से मल्टीप्लाई करोगे तो बी सी अपॉन डी। इसी तरह ये होगा minus A upon D, B से मल्टीप्लाई करो तो minus A B upon D. Same यहाँ पे सी को ए से करो ये हो जाएगा ए सी अपॉन डी, और सी को माइनस बी से करो ये हो जाएगा minus B C upon D. तो देखो positive B C negative B C, minus A C positive A C, A B positive negative A B, तो ये हो जाएगा 0 के बराबर, जो कि है राइट हैंड साइड। तो सवाल आपका प्रूव हो जाएगा कि left hand side is equal to right hand side. तो बस वैल्यू निकालना था, बाकी पुट करना तो कोई बड़ी बात नहीं है। सेम पार्ट नंबर 2 में भी ऐसी करोगे आप, a minus B, B minus C और सी माइनस ए की वैल्यू पुट करोगे लेफ्ट हैंड साइड पे, बस मल्टीप्लाई करके सिंप्लीफाई करना, हर चीज कैंसिल हो जाएगी, आपका आंसर 0 आ जाएगा। मैं बता रहा हूँ आप लोगों का ये जितने आगे चैप्टर हैं, चैप्टर 4 हो गया, 5 हो गया और चैप्टर नंबर 7, ये इतने मुश्किल चैप्टर नहीं। इसी तरह चैप्टर नंबर 3, अगर आप थोड़ा सा इनको टाइम दो ना तो ये बाकी ट्रिग्नोमेट्री और मैट्रिसेस इनसे आपको इजी लगेंगे। मसला है कि बच्चे टाइम नहीं देते इन चैप्टर्स को, थोड़े बड़े बड़े चैप्टर्स होते हैं, समझते मुश्किल है, मुश्किल नहीं है बिल्कुल भी, बस हल्का सा टाइम दो। आप लोगों का चैप्टर 4 बड़ा ईजी है। लास्ट टाइम जो चैप्टर नंबर 6 था ना, उसमें बड़े बड़े सवाल हुआ करते थे, किसी एक्सरसाइज में 20 सवाल हैं, 23 सवाल हैं। इसमें मैंने देखा है वो हार्डली 2-3 एक्सरसाइज हैं जिनके सवाल के 15 के करीब हैं शायद, बाकी बहुत छोटे छोटे सवाल हैं सारे। इस दफा चैप्टर 4 और चैप्टर नंबर 5 में भी कोई ऐसा कोई बहुत बड़े सवाल नहीं किए हुए। चैप्टर 5 भी 2 चैप्टर की कॉम्बिनेशन है। लास्ट टाइम जो चैप्टर 6 था, कुछ इन्होंने पंजाब बोर्ड का मिक्सचर किया है, कुछ चैप्टर 8 का मिक्सचर किया हुआ है। तो ऐसे कोई इतना मुश्किल नहीं है, आप लोग हल्की सी प्रैक्टिस करोगे तो सीख जाओगे हर चीज। मुश्किल वाला पार्ट ट्रिग्नोमेट्री का था वो हो गया। अब मैं बताऊं मुश्किल लगेगा तो चैप्टर 6 लगेगा, लेकिन चैप्टर 6 का एक ही सवाल आता है। मेरा काम तो सिखाना है और ऑलरेडी वो मैंने यूट्यूब पे सिखाया हुआ है, जिस लेवल का मैंने सिखाया था ना, अब जितनी भी बुक चेंज हो जाए वो मैं हर चीज सिखा चुका हूँ ऑलरेडी। तो ज्यादातर मैं आपको ये रेफर करूंगा यार कि डिटेल वाला कॉन्सेप्ट तो वहां पे, क्योंकि मैंने तकरीबन 50-60 लेक्चर में अपलोड किया हुआ है चैप्टर 7, जो पहले 7 हुआ करता था अब 6 है, तो जो बड़ा डिटेल कॉन्सेप्ट है वो, तो ज्यादातर मैं वही रिकमेंड करूंगा, वहीं से आप लोग सीखना, क्योंकि वो एक ही दफा मैंने बनाई है और डिटेल में चीज बता दी। अब बुक चेंज करो या कुछ भी करना है, इस लेवल इंटरमीडिएट लेवल पे तो चैप्टर नंबर प्रोबेबिलिटी का जो होता है ना वो सब मैंने बताया बस। तो उसका अगर आप लोग ना भी करना चाहो तो पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना मसला नहीं होगा, क्योंकि एक ही सवाल आता है, उसका इतना खास अहमियत नहीं है। तो बाकी चैप्टर जो है वो अब आपके कौन से रह गए, 3 इजी है, इतना मुश्किल नहीं है। वेक्टर, स्केलर, डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट, ये आप लोगों के लिए मसला नहीं होगा, फिजिक्स में भी आप पढ़ चुके हो। बाकी चैप्टर 4 है और 7 है, 4 आप लोग कर ही रहे हो, मुझे तो नहीं लगता आप लोगों को बहुत मुश्किल लग रहा होगा ये।
ठीक है। अच्छा 9 और 10 पे आ जाओ। 9 10 का सेम मेथड है, सेम आपको प्रूफ करना है, यहाँ पे सिमिलर सवाल है पूरे, तो 10 थोड़ा मुश्किल है, वो मैं करवा देता हूँ। 10 में करेक्शन कर लेना, 10 में लिखा हुआ है 1 upon a minus b, a plus b कर लेना, 1 upon b minus c, b plus c कर लेना, 1 अपॉन सी माइनस ए तो सी प्लस ए कर लेना। तब जो बुक वाले जो कह रहे हैं ना प्रूफ करने को, तब वो प्रूफ करने को आएगा। अगर आप बुक के सवाल के मुताबिक प्रूफ करोगे तो नहीं होगा, तो बस हल्की सी करेक्शन कर लेना कि ये चीजें लिखी हुई हैं, 1 upon a plus b, 1 upon b plus c और 1 upon c plus a। Condition क्या है कि तीन टर्म जो हैं are in AP. Condition आपको दी हुई है कि तीनों टर्म एपी के अंदर है, मतलब अरिथमेटिक प्रोग्रेशन के अंदर है, और आपको प्रूफ क्या करना है, we have to prove that. Proof क्या करना है, a plus c upon a minus b is equal to a plus b upon c minus a, ये आपको प्रूफ करना है। मैंने बताया कितने प्रूफ ऐसे होते हैं जिसमें आप लेफ्ट हैंड साइड पिक करते हो और वो राइट हैंड साइड के बराबर आ जाती है, या किसी सवाल में आप लेफ्ट अलग पिक करते हो, राइट अलग पिक करते हो, दोनों को आपस में इक्वल प्रूफ करवाते हो। और कुछ सवाल ऐसे होते हैं कि जिनमें दोनों को एक साथ ही सॉल्व करते हो, या कुछ आपने ऐसी वर्किंग की है कि वो डायरेक्ट आपका सवाल प्रूव हो जाएगा। तो इसमें वही होगा, आपको कोई साइड पिक करने की जरूरत नहीं है, आप सिंप्लीफिकेशन करोगे और डायरेक्ट ये चीज प्रूव हो जाएगी। तो ये काफी ईजी है, इसमें कोई साइड भी पिक करने की जरूरत नहीं है आपको, बस इस कंडीशन का इस्तेमाल करना है जो सवाल में कंडीशन गिवन है, ठीक है। आपको बोला हुआ है कि जो गिवन टर्म्स हैं ये एपी के अंदर है। याद रखो जब गिवन टर्म्स एपी के अंदर होती हैं तो डिफरेंस उनका सेम होता है। दो टर्म्स का डिफरेंस, फॉर एग्जाम्पल इन दो का डिफरेंस, इसी तरह इन दो का डिफरेंस बराबर होगा। कल ही आपने पढ़ा था एपी की शर्त होती है ये। तो आप क्या लिखो, since given terms are in AP, ऊपर भी खैर लिखा होता है लेकिन दोबारा लिख दो बेहतर है कि जो गिवन टर्म्स है वो एपी के अंदर है, देयरफॉर इन दो का difference b plus c minus 1 upon a plus b, इन दोनों का डिफरेंस बराबर होगा इन दोनों के डिफरेंस से। और डिफरेंस का ऑर्डर मैंने कल बताया था, बाद वाली टर्म माइनस पहले वाली टर्म। तो अगर ये एपी के अंदर है तो ये कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, डिफरेंस सेम रहता है एपी के अंदर। अब जरा इसको सॉल्व करो, यहाँ पे एलसीएम क्या होगा, b plus c a plus b, ये ए प्लस बी को 1 से करो, दरमियान में माइनस, ये b plus सी 1 से होगा लेकिन माइनस से मल्टीप्लाई भी होगा तो माइनस बी माइनस सी हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पे एलसीएम लो, c plus a b plus c, same वही b plus सी को 1 से करो, दरमियान में माइनस, ये c plus ए 1 से होगा लेकिन माइनस से मल्टीप्लाई होकर माइनस सी माइनस ए हो जाएगा। अच्छा अब क्या करोगे आप, देखो b plus सी से b plus c cancel, इसी तरह b से माइनस बी, c से माइनस सी कैंसिल, पीछे क्या बचा a minus सी और नीचे बचा a plus B.
इसी तरह यहाँ पे है b minus ए और नीचे है c plus ए। अभी देखो आपकी कंडीशन प्रूव नहीं है, आपको थोड़ा सा अरेंज करना है। अरेंज इन the sense कि आपको क्या करना होगा, a plus b c minus common लेना। आपको ये चीज नजर आ रही है, माइनस कॉमन क्यों, कैसे मुझे पता चला? देखो यहाँ पे लिखा हुआ है c minus ए, यहाँ पे है a minus सी, उल्टा है, यहाँ पे a minus B, यहाँ पे क्या है b minus ए। तो पहली बात आपको माइनस साइन कॉमन लेना है और रेसिप्रोकल करना है, क्योंकि देखो माइनस वाली टर्म नीचे है यहाँ पे, जबकि यहाँ पे माइनस वाली टर्म ऊपर है। तो दो काम आप कर लो, एक तो रेसिप्रोकल कर लो भाई, इक्वेशन के दोनों तरफ आप जो कुछ करना चाहते हो कर लो, दोनों तरफ मल्टीप्लाई करवा दो, दोनों तरफ ऐड करवाओ, सब्ट्रैक्ट करवाओ, डिवाइड करवाओ, रेसिप्रोकल करना है रेसिप्रोकल कर लो, दोनों इक्वेशन की तरफ आपने करना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं रेसिप्रोकल करता हूँ और साथ साथ माइनस कॉमन भी ले लेता हूँ। तो इसको रेसिप्रोकल करो, ये हो जाएगा a plus b upon a minus c होगा ना, तो मैं माइनस कॉमन ले लेता हूँ, ये हो जाएगा c minus ए। इसी तरह इसको रेसिप्रोकल करो, ये हो जाएगा c plus a divided by b minus a है, लेकिन मैं माइनस कॉमन ले लेता हूँ, ये a minus B हो जाएगा, ठीक है। माइनस और माइनस आपस में कैंसिल हो जाएंगे और फाइनली आपका सवाल प्रूव हो जाएगा कि अच्छा ये अलग, मतलब हमारी जो लेफ्ट, हाँ बोलो,
Sir excuse me. सर आपने राइट हैंड साइड पे बी प्लस सी को कैसे काटा सेकंड स्टेप में?
ये भी दोनों चीजें डिवाइड हो रही हैं।
अभी बी प्लस सी। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक ठीक ठीक,
अगर फॉर एग्जांपल ये कंडीशन आ रही है इस तरह 3 upon 1 upon 2 3 upon 2, अब 2 से 2 कैंसिल कर दो, मतलब है नहीं इक्वल के बराबर है नहीं, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि अगर इक्वल के दोनों तरफ सेम नंबर हो तो आपस में कैंसिल हो जाता है।
ठीक है।
अच्छा, तो अब मैं क्या बता रहा था, देखो जो इनकी राइट हैंड साइड है ना, वो आपकी यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड है। तो अगर बिल्कुल ये प्रूफ करना चाह रहे हो तो इसके मुताबिक लिख दो, पहले साइड को लिखो क्या है, c plus a divided by a minus b is equal to, ये क्या है, a plus b divided by c minus a। तो देखो आपका सवाल एग्जैक्ट प्रूव हो गया, ठीक है। तो आप नीचे लिख दो प्रूव। अब यहाँ पे कोई आपने लेफ्ट हैंड साइड पिक नहीं की, कोई कुछ नहीं किया और आपका सवाल प्रूव हो गया। यही काम आपने क्वेश्चन नंबर 9 में करना है, वो तो बड़ा इजी सवाल है, आसानी से हो जाएगा आपका, बहुत ही बच्चों वाला सवाल है। उसमें ही सब्ट्रैक्शन का काम करोगे, उसमें बी की वैल्यू निकालना, देखना बी की वही वैल्यू आ रही होगी जो सवाल में लिखी हुई है, तो आसानी से प्रूव हो जाएगा। खैर 11 12 कल मैंने आप लोगों को समझाया था, 13 पे आ जाओ। 13 भी बिल्कुल वही है जो आपने 11 12 में देखा था, लेकिन मैं प्रॉपर डाटा बना के और पेपर में किस तरह अटेम्प्ट करना है वो जरा देखना। 13 में लिखा हुआ क्या है, लिखा हुआ है अ बॉय सेव्स, एक बॉय है जिसने 200 रुपए सेव किए हैं at the end of the first week. भाई एक वीक के एंड पे उसने कितने जमा किए हैं, 200 रुपए जमा किए। तो आप इस तरह कह सकते हो कि सेविंग इन फर्स्ट वीक, पहले वीक में उसकी कितनी सेविंग है, 200 रुपए की।
फिर लिखा हुआ है at the end of first week and goes on increasing his saving for rupees 25 weekly। वो कह रहे हैं कि जो उसकी सेविंग है ना, जैसे पहले हफ्ते उसने 200 रुपए जमा किए, नेक्स्ट हफ्ते क्या कर रहा है वो 225 रुपए जमा कर रहे हैं। मतलब जो लास्ट हफ्ते उसने जो सेविंग की थी ना, उससे 25 रुपए ज्यादा वो सेविंग कर रहा है नेक्स्ट वीक में। तो पहले वीक अगर उसने 200 सेविंग की है तो नेक्स्ट वीक अब कितने करेगा वो सेविंग इन सेकेंड वीक, तो अब उसकी सेविंग हो जाएगी 225। हर वीक वो पिछले वीक से 25 रुपए ज्यादा सेविंग कर रहा है। ये सिंपल सवाल है। तो अगर आप इसी पैटर्न को लिखते जाओ, सेविंग इन थर्ड वीक कितनी हो जाएगी उसकी, 250 हो जाएगी। तो इस तरह 25 25 आप ऐड कर रहे हो। अब करना क्या सवाल में लिखा हुआ आफ्टर how many weeks, कितने वीक्स बाद his weekly saving will be rupees 2000। वो कह रहे हैं कि कितने वीक्स बाद उसके जो वीकली सेविंग है वो 2000 हो जाएगी। जैसे पहले वीक में जो उसकी सेविंग है, जिसको आप वीकली सेविंग कहोगे, तो वीकली सेविंग अभी क्या है 200 रुपए। दूसरे वीक में आप क्या बोलोगे, वीकली सेविंग उसकी क्या है 225 रुपए। तीसरे वीक में क्या है 250 रुपए। तो कोई ऐसा भी वीक आएगा, मे बी वो 20वां वीक हो या 30वां वीक हो, कि जिसमें उसने 2000 रुपए जमा किए हो। तो वो आपको मालूम करना है कि ऐसा कौन सा वीक है जिसमें उसने 2000 जमा किए पूरे वीक के अंदर। ये सवाल है, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे, सेविंग इन, इसको इस तरह कह सकते हैं, चल रहा है सेविंग इन एन वीक्स। अब वो एन क्या है आपको नहीं पता, 1000 रुपए सेविंग है उसकी, ठीक है। कोई एक एन वीक है, एन वीक क्या हो सकता है, 20 वीक भी हो सकते हैं या 30 वीक भी हो सकते हैं, जिसमें उसकी सेविंग क्या 2000 है। ये एन जो आपको यहाँ पे निकालना है। तो अगर आप यहाँ पे एपी बनाओ तो एपी क्या बनेगी, सो एपी क्या बनेगी यहाँ पे, सबसे पहली टर्म है 200, पहले वीक उसने 200 रुपए जमा किए, दूसरे वीक उसने 225 रुपए जमा किए, तीसरे वीक उसने 250 रुपए जमा किए, और ये पैटर्न चलता रहा चलता रहा चलता रहा अप टू उसने 2000 रुपए जमा कर लिए किसी भी वीक। अब आपको नहीं पता कि किस वीक उसने 2000 जमा किए। ये वही सवाल है जो कल हमने किया था कि आपसे पूछा जाता था ना कि which term of the sequence is 2000। ये वही सवाल है कि आपको पता है कि यार इसी सीक्वेंस को मैं आगे बढ़ाता जाऊं ना तो 2000 आएगा, लेकिन आपको ये नहीं पता ये 2000 इस सीक्वेंस की कौन सी नंबर ऑफ टर्म है, 20वीं 30वीं 40वीं क्या है। मतलब आपको एन निकालना है यहाँ पे। गिवन क्या है, फर्स्ट टर्म, कॉमन डिफरेंस आपको पता है, कॉमन डिफरेंस होता है जो हर दफा आप ऐड कर रहे होते हो ना, सिंपल लैंग्वेज में कल बताया था। दूसरी लैंग्वेज में आप क्या बोल सकते हो कि कॉमन डिफरेंस वो नंबर आप ऐड कर रहे होते हो। तो आप देखो हर टर्म में आप 25 ऐड करते जा रहे हो, तो इसका मतलब कॉमन डिफरेंस है 25, और जो इसकी जनरल टर्म है या जिसको आप एनएथ टर्म कह सकते हो वो है 2000। और निकालना आपको यहाँ पे क्या है, एन की वैल्यू निकालनी है, कोई मसला नहीं है। आप यहाँ पे कंसीडर करो जनरल टर्म का फॉर्मूला, वैल्यूज पुट कर दो इसके अंदर, ये हो जाएगा 2000। अच्छा जी, ए हो जाएगा यहाँ पे 200, एन आपको निकालना है, कॉमन डिफरेंस हो जाएगा 25। अच्छा, 200 को जाके सब्ट्रैक्ट करवा दो, 2000 से सब्ट्रैक्ट करवाओगे तो 1800 हो जाएगा। और यहाँ पे क्या है, 25 को एन से कर दो, 25n minus 25, minus 25 को दोबारा ले आओ, ये हो जाएगा 1825। यहाँ से एन की वैल्यू निकालो, ये हो जाएगा 1825 डिवाइडेड बाय 25,
73।
73। हाँ 73 आंसर आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है हेंस, सवाल उन्होंने नहीं पूछा था ना कि आफ्टर how many weeks, तो आप कह सकते हो कि so weekly saving in 73rd week, 73rd week आप कह लो, वैसे 73 TH भी लगा सकते हो, लेकिन अच्छा वर्ड है। 73rd week जो है उसकी वीकली सेविंग क्या होगी, 2000 रुपये होगी। तो ये आपको मालूम करना था। तो इसका मतलब 73 हफ्ते बाद जो उसकी वीकली सेविंग है वो 2000 रुपये। और अगर आप चाह रहे हो कि ओवरऑल 73 वीक में उसने कितना जमा किया है, तो इन सबको सम कर दो। जैसे पहले वीक की सेविंग प्लस ये दूसरे वीक की प्लस ये तीसरे वीक की, करते करते यहाँ तक एक सीरीज बन जाएगी पूरी। सीरीज आपने पढ़ा नहीं है, सीरीज क्या होता है कि आप ऐड कर देते हो टर्म्स को। तो अगर आप मालूम करना चाह रहे हो ना 73 वीक में टोटल उसने कितनी सेविंग कर ली है, इसको इस तरह समझ लो, बचपन में ना हम वो एक गल्ला रखते थे, मैंने तो कभी ऐसा छिछोरपन किया नहीं है, लेकिन आमतौर पर लोग रखते थे। तो गले के अंदर ना हर हफ्ते फॉर एग्जाम्पल आप कुछ ना कुछ डाल रहे हो। तो वही बच्चा था जिसने हर हफ्ते पहली दफा उस गले के अंदर 200 डाल दिए, फिर नेक्स्ट वीक उसने आके 225 डाल दी, करते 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 73rd week उसने 2000 रुपए डाले हैं। तो ओवरऑल पूरे 73 वीक में उसके कितने पैसे जमा हुए हैं, अगर आप ये मालूम करना चाह रहे हो तो आप इन सबको ऐड कर दोगे आपस में। और ऐड करने का भी फॉर्मूला होता है, इंशाल्लाह वो आप लोग 4 में पढ़ोगे ना, 4.4 में पढ़ोगे आप।